जय हिंद दोस्तों, मैं हूं मुक्तक सिंह राठौड़ और स्वागत करता हूं आपका इस रिकॉर्डेड लेक्चर के अंदर, जिसमें आज हम लोग बात करेंगे Rise of Mughals and Sher Shah Suri की। तो इससे पहले कि इस टॉपिक के ऊपर हम बात करना शुरू करें, इससे पहले के जो टॉपिक्स बचे हुए थे, जैसे सूफी मूवमेंट बचा हुआ था कुछ पार्ट उसका, थोड़ा सा कल्चर बचा हुआ था दिल्ली सल्तनत का, तो पहले उसको कवर कर लेते और फिर उसके बाद में Rise of Mughals, कौन-कौन से मेजर इवेंट्स और बैटल्स हुए थे, और फिर Sher Shah Suri, अ, का राइज होता है और फिर फॉल भी होता है Sher Shah Suri का, तो वहाँ तक की अपन बात करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले सूफी मूवमेंट के बारे में हम बात करते हैं। पहले भी बात कर ही रहे थे सूफी मूवमेंट के बारे में, ये सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी थी, लेकिन थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं अपन कि सूफी मूवमेंट का ओरिजिन कैसे हुआ था। तो मैंने आपको बताया था कि भैया वो जो मुंतजिला स्कूल ऑफ थॉट के स्कॉलर्स थे उनको पैटर्नेज मिलना बंद हो गया था, जिसकी वजह से वो स्प्रेड हो गए थे उन उन जगहों पे जहाँ पे इस्लामिक किंगडम्स और एम्पायर्स नए नए बनते जा रहे थे। उसी प्रोसेस में कुछ सूफियों का भारत में भी आना हुआ और इस तरह से भारत में सूफियों का उत्कर्ष होता है, उनका ओरिजिन होता है। फिर आगे लिखा हुआ है, they laid great emphasis on love as the bond between God and the individual soul. Love of God meant love for human, love of humanity, and therefore Sufis believed service to humanity was tantamount to service to God. यानी कि सूफियों की कोर विचारधारा ये होती थी कि ईश्वर से इंसान, इंसान का ईश्वर के प्रति श्रद्धा ही सब कुछ है, और एक इंसान अगर दूसरे मजबूर और गरीब और ज़रूरतमंद इंसानों की मदद करता है तो उससे बढ़िया ईश्वर की सेवा या उसकी भक्ति कोई और हो नहीं सकती। जब हम सूफियों के कैरेक्टरिस्टिक्स को देखते हैं तो भारत में सूफियों को दो पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है, एक बाशरा और एक बेशरा। बाशरा वो होते थे जो शरिया लॉ के हिसाब से अपने रेगुलेशंस रखते थे, और बेशरा वो होते थे जो कि ऑर्थोडॉक्स मुस्लिम लॉ को या ऑर्थोडॉक्स इस्लामिक लॉ को फॉलो नहीं करते थे, बल्कि एक फ्री स्पिरिटेड तरीके से सभी को इक्वल मानते हुए, सभी रिलीजन्स को इक्वल मानते हुए प्रीचिंग करते थे। तो उन्हें बेशरा कहा जाता था क्योंकि वो शरिया के बिना या शरिया को फॉलो नहीं करते थे। तो ये अपन ने बात कर ली थी। फिर उसके बाद मैंने आपको चिश्ती सिलसिले के बारे में भी बताया था कि चिश्ती सिलसिला भारत में सबसे पहला सूफी सिलसिला था और भारत का सबसे प्रभावशाली सूफी सिलसिला भी था। पहला तो था ही था, लेकिन सबसे ज्यादा इफेक्टिव सूफी सिलसिला भी चिश्ती सिलसिला ही था।
चिश्ती सिलसिले के फाउंडर थे ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, जिनको भारत में ख्वाजा गरीब नवाज के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि ये कमज़ोर लोग या गरीब लोगों के उत्थान के लिए, उनके वेलफेयर के लिए, उनकी चैरिटी के लिए काम करते थे और इसीलिए इनको ये नाम मिला गरीब नवाज। कि गरीबों को सक्सेस से नवाज देने वाले, गरीबों को खुशियों से नवाज देने वाले। जब तराइन की दूसरी लड़ाई हुई थी और पृथ्वीराज चौहान की हार हुई थी, मोहम्मद गौरी की जीत हुई थी और भारत के अंदर एक इस्लामिक किंगडम के स्टैब्लिश होने के रास्ते खुल गए थे, तब इन सूफियों का या पर्टिकुलरली ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का भारत में आना होता है। शुरुआती बेस इनका लाहौर में होता है, फिर ये दिल्ली आते हैं, लेकिन ये फाइनली सेटल होते हैं अजमेर में। जैसे कि मैंने लास्ट लेक्चर में भी आपको बताया था कि अजमेर कोई छोटी मोटी जगह नहीं होती थी, जैसे आजकल टीयर थ्री सिटी के तौर पे अजमेर जाना जाता है, तो उस ज़माने में अजमेर एक मेट्रोपॉलिटन सिटी और बहुत बड़ी सिटी हुआ करती थी। तो ये वहाँ जाके बस जाते और वहाँ के लोगों को इस्लाम की दावत देते हैं। His fame grew, his, uh, sorry, his fame grew more after his death in 1235 AD. लगभग 1235 एडी में इनकी डेथ होती है, लेकिन इनकी पहचान और इनका रुतबा इनकी डेथ के बाद ज़्यादा बढ़ता है। When his grave was visited by then Sultan Muhammad Tughlaq, जब पहली बार सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक इनकी ग्रेव पे विजिट करके इनको अपनी श्रद्धांजलि देता है, तब ये थोड़े मशहूर हो जाते हैं क्योंकि सुल्तान आ गया वहाँ पे दिल्ली का। After which the mosque and dome were erected by Mahmud Khilji of Malwa. फिर दूसरी बात आपको ये याद रखनी है कि इसके ऊपर मॉस्क बनाई थी और इसके मॉस्क के ऊपर एक डोम बनाया था महमूद खिलजी, जो मालवा का रीजनल सुल्तान था फिफ्टीन सेंचुरी में। जब दिल्ली सल्तनत से मालवा अलग हो गया था तो मालवा में एक इंडिपेंडेंट सल्तनत कायम हो गई थी, तो उसी सल्तनत का रूलर महमूद खिलजी था और उसने इस दरगाह के ऊपर आके एक बड़ा मकबरा बनवाया था। तो फिर और पॉपुलैरिटी बढ़ी यहाँ पे, लेकिन इसकी पॉपुलैरिटी को पीक पे पहुंचाया अकबर ने, क्योंकि अकबर शेख सलीम चिश्ती का डिसाइपल था और शेख सलीम चिश्ती इसी चिश्ती सिलसिले के थे। तो जब अकबर ने यहाँ पे रेगुलरली विजिट्स किए कई बार, तो फिर क्योंकि अकबर एक बहुत बड़ा एम्परर था, तो उसका इस जगह का डिसाइपल बनना या फिर चिश्ती सिलसिले का डिसाइपल बनना चिश्ती सिलसिले को भारत में बहुत पॉपुलर बना देता है, बहुत ही मशहूर बना देता है। फिर आगे बढ़ते हैं हम और अब आगे बढ़ के बात करते हैं कौन-कौन से मेजर चिश्ती सेंट्स थे और किस-किस दौर में वो हुए थे, कहाँ-कहाँ पे थे। तो यहाँ पे पहला नाम लिखा हुआ है फरीद उद्दीन गंज ए शकर, also known as Baba Farid. ये पंजाब के एक बहुत बड़े सूफी सेंट थे, यहाँ लिखा भी हुआ है पंजाब।
ये पंजाब के एक बहुत बड़े सूफी सेंट थे और पंजाब में सूफीज्म के द्वारा इस्लाम को फैलाने में इन्होंने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था। तो ये पंजाब से एसोसिएट करके आप इनका नाम ध्यान रखिए, बाबा फरीद गंज ए शकर या सिंपली बाबा फरीद। गुरु ग्रंथ साहिब में भी इनके बहुत सारे कपलेट्स या इनके बहुत सारे दोहों को जगह दी गई है, क्योंकि चिश्ती सिलसिला एक ऐसा सिलसिला होता था जो फ्री स्पिरिटेड सिलसिला होता था, जो ऑर्थोडॉक्स सिलसिला नहीं होता था, जो सभी के कल्याण की बात करता था। इसीलिए कुछ बातें ऐसी इनकी थी जो गुरु ग्रंथ साहिब के अंदर भी शामिल की गई थी, क्योंकि गुरु नानक देव एक ब्रिज क्रिएट करना चाहते थे हिंदूज और मुस्लिम्स के बीच में, और इसीलिए दोनों की अच्छी अच्छी बातों को उन्होंने शामिल किया। अगर संत कबीर के कुछ दोहे शामिल हुए तो बाबा फरीद की भी कुछ शायरियां थी जो शामिल हुई यहाँ पे। तो इसीलिए बाबा फरीद का पंजाब से और थोड़ा बहुत सिख धर्म से भी संबंध है। His outlook was so broad and humane that some of his events, sorry, some of his verses are later found quoted in Adi Granth of Sikh, जो कि मैंने अभी बताया। फिर उसके बाद एक बड़े मशहूर सूफी संत थे दिल्ली के, जिनका नाम था हजरत निज़ामुद्दीन औलिया, जो 1238 एडी से लेके 1325 एडी के बीच में रहे। अच्छा, अब ये क्या होता है ना कि अब जरा आप ये देखो, 1238 एडी से लेके 1325 एडी मतलब बहुत साल रहे ये, इन्होंने बहुत सारे सुल्तानों का रूल देखा। तो आइए अपन देखते हैं कि 1238 एडी से लेके 1235, 1325 एडी के बीच में कितने सुल्तान आए थे जिनके दौर में हजरत निज़ामुद्दीन औलिया ने उन शासकों को देखा था। तो एक एक करके नाम लिखते हैं। सबसे पहले 1238 एडी में दिल्ली सल्तनत की थ्रोन पे कौन था? तो ये थी रजिया। फिर रजिया के बाद कौन आता है? रजिया के बाद बहराम शाह आता है। फिर कौन आता है? मसूद शाह आता है। फिर कौन आता है? फिर नासिरुद्दीन महमूद आता है। तो मैं लिख देता हूं नासिर महमूद। फिर नासिरुद्दीन महमूद के बाद कौन आता है? नासिरुद्दीन महमूद के बाद में बलबन आता है। बलबन के बाद कौन आता है? कैकाबाद आता है। कैकाबाद के बाद कौन आता है? कैकाबाद के बाद में जलालुद्दीन खिलजी आता है। जलाल खिलजी लिख देता हूं मैं। जलालुद्दीन खिलजी के बाद कौन आता है? अलाउद्दीन आता है। अलाउद्दीन के बाद कौन आता है? अलाउद्दीन के बाद में उसका एक बेटा रूल करता है जिसका नाम मुबारक खान था। मुबारक खान के बाद कौन आता है? गियासुद्दीन तुगलक आता है। और बिल्कुल 1325 में जब इनकी डेथ हुई थी उस साल एक नया रूलर भी आता है और उस नए रूलर का नाम था मोहम्मद बिन तुगलक।
तो अब देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, ग्यारह रूलर्स इन्होंने अपनी आंखों के सामने देखे जिन्होंने अलग-अलग समय पे रूल किया। तो ये कभी-कभी क्या होता है, ऐसे क्वेश्चन भी पूछ लेते हैं कि अच्छा बताओ, चलो ठीक है, हजरत निजामुद्दीन औलिया के दौर में इनमें से कौन सा रूलर रूल नहीं करता था, या इनमें से कौन-कौन सा रूलर रूल करता था। तो 1238 से लेके 1325 के बीच में इतने सारे रूलर दिल्ली की थ्रोन के ऊपर बैठे थे। इस तरह की चीजें आप हमेशा ध्यान रख लेना। नासिरुद्दीन चिरागे दहलवी, शेख बुरहानुद्दीन गरीब, जिन्होंने इस सिलसिले को, चिश्ती सिलसिले को दक्षिण भारत के अंदर फैलाया था। तो ये भी एक यूनिक फैक्ट है जिसको आप याद रख लेना। और फिर मोहम्मद बंदा नवाज जो बीजापुर के क्षेत्र में इस सिलसिले की आइडियोलॉजी को ले जाते हैं। तो ये कुछ मेजर सूफी सेंट्स थे इस सिलसिले के जिनके बारे में हमको पता होना चाहिए। <coughs> फिर और दूसरा सिलसिला अगर हम देखें तो एक सोहरावर्दी सिलसिला आता है। अभी जो सोहरावर्दी सिलसिला था, दस, ये ज्यादातर पंजाब में एक्टिव थे। Suhrawardi ordered, uh, sorry, Suhrawardi order entered India at about same time as Chishti, but its activities were confined largely to the Punjab and Multan region. Multan भी पाकिस्तान के पंजाब वाले इलाके में ही है। तो ये भी चिश्तियों के साथ ही आए थे, लेकिन भारत में डीप पेनिट्रेशन इन्होंने नहीं किया, ये सिर्फ पंजाब के इलाकों में एक्टिव रहे। This silsila was founded by Shihabuddin Suhrawardi. अब ये फाउंडर्स के नाम आपको जरूर याद होने चाहिए, तो मैच द कॉलम में पूछ सकते हैं आपसे। And established in India by Bahauddin Zakariya. तो अब ये दोनों चीज याद होनी है आपको कि बेसिक फाउंडर कौन है, तो वो ये है, और इंडिया में किसने फाउंड किया, तो वो इन्होंने फाउंड किया। Unlike the Chishtis, the Suhrawardis accepted maintenance grants from sultans and took an active part in politics. अच्छा चलिए, तो यहां पे मैं पहले आपको लिख के बताता हूं, Chishtis they lived an ascetic life. दूसरा, they did not accept personal gift. They stayed away from politics. ये पॉलिटिक्स से दूर रहते थे। They respected all sects and रिलीजन। ये सभी सेक्ट्स और रिलीजन को रेस्पेक्ट करते थे, ये राजनीति में कोई पार्टिसिपेशन नहीं करते थे, ये पर्सनल गिफ्ट एक्सेप्ट नहीं करते थे और ये एसेटिक लाइफ जीते थे। तो ये एक्चुअली जो हम कहते हैं ना सन्यासियों की तरह रहते थे। लेकिन वहीं पे जब हम इनके मुकाबले में सोहरावर्दी सिलसिले को देखते हैं तो सोहरावर्दी सिलसिला ग्रांट्स, गिफ्ट्स पर्सनली एक्सेप्ट भी करता था और एक्टिवली पॉलिटिक्स में भी पार्टिसिपेट करते थे, सुल्तान को सलाह मशवरा देते रहते थे या जो भी लोकल गवर्नर होता था उस एरिया में उसको बताते रहते थे कि तुम्हें क्या करना चाहिए, तुम्हें क्या नहीं करना चाहिए। फिर नक्शबंदी सिलसिला, नक्शबंदी सिलसिला बड़ा कट्टर सिलसिला था। कहने को तो ये सूफी थे लेकिन इनका एलिजियंस सिर्फ और सिर्फ मुसलमानों से या इस्लाम से था। This silsila was established in India by Khwaja Bahauddin Naqshbandi. नाम याद रखना है। It was later propagated by his successor Sheikh Baqi Billah and Sheikh Ahmad Sirhindi. Sheikh Ahmad Sirhindi इस सिलसिले के बड़े प्रचारक थे। They practiced silent meditation of the heart, so were called as silent Sufi. तो अब ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि साइलेंट सूफी किसको कहा जाता था? साइलेंट सूफी नक्शबंदियों को कहा जाता था। मेडिटेशन ये करते थे। The Sufis of this silsila believed that the relationship between man and God was that of slave and the master, unlike Chishtis who believed it to be a relation between a lover and beloved. तब जो चिश्ती होते थे, चिश्ती ईश्वर को अपना प्रेमी मानते थे कि ईश्वर हमारा प्रेमी है, हमारा लवर है और हमारा रिश्ता ईश्वर से प्रेमी प्रेमिका का रिश्ता है। इसीलिए आप सूफी सॉन्ग्स के अंदर देखोगे तो सूफी सॉन्ग्स में पुरुष भी ऐसे गाते हैं कि जैसे वो टर्म यूज होती है, वर्ड यूज होता है, तेरी दीवानी। अब वो है पुरुष लेकिन वो क्या बोल रहा है, तेरी दीवानी। तो वो अपने आप को प्रेमी का मानता है और ईश्वर को प्रेमी मानता है और ये कहता है कि मैं अपने आप को वैसे ही समर्पित करूंगा ईश्वर के प्रति जैसे कि एक प्रेमिका अपने प्रेमी के लिए अपने आप को समर्पित करती है, मतलब करती होगी कभी किसी जमाने में, बट जो भी है वो ऐसा मानते थे। पर ये लोग क्या मानते थे? ये मानते थे कि नहीं, ईश्वर है हमारा मालिक और हम हैं उसके बंदे। बंदे मतलब गुलाम होता है। अगर आप प्रॉपर उर्दू में देखोगे तो बंदे का मतलब ही स्लेव होता है। तो अल्लाह और बंदा, तो अल्लाह और बंदा, बंदा मतलब गुलाम। तो ये अल्लाह और बंदे की टर्म नक्शबंदी सिलसिले की है। तो वो बंदा वर्ड अब कॉमन हो गया भारतीय उपमहाद्वीप के अंदर, किसी भी इंडिविजुअल को बंदा कहते हैं और लड़कियों को बंदी कह देते हैं, जबकि ये ग्रामेटिकली सही नहीं उर्दू के हिसाब से। लड़का हो या लड़की कह-, कहलाएगा बंदा ही।
जैसे मानव है तो उसको ह्यूमंस बोलते हैं ना, तो पुरुष को भी ह्यूमन बोलते और स्त्रियों को भी ह्यूमन बोलते। ऐसा तो है नहीं कि पूर-, लड़का जो है वो ह्यूमन है और स्त्री जो है उसको ह्यूमन नहीं बोलेंगे या ह्यूमनिस्ट बोलेंगे उसको, दोनों के लिए ह्यूमन वर्ड होगा। वैसे ही पुरुष और स्त्री दोनों के लिए बंदा शब्द यूज हुआ है, वो बंदी बाद में करप्ट है, करप्शन है वो लैंग्वेज का जो डेवलप हो गया, बट ठीक है। मेन बात यह है कि नक्शबंदी सिलसिला कट्टर सिलसिला होता था। मैं लिख देता हूं यहां पे इसको, they were radical in approach. और एक नाम है Babur, was its disciple. Mohammad Zahiruddin Babur जो एक इन्वेडर था, वो बाबर इस सिलसिले का पक्का फॉलोवर था। फिर एक और सिलसिला आता है जिसको कादिरी सिलसिला कहा जाता है। ये कादिरी सिलसिला भी एक लिबरल सिलसिला हुआ करता था। Sheikh Abdul Qadir and his sons Sheikh Niamatullah, Mukhdam, sorry, Makhdoom Mohammad Jilani and Mian Mir established Qadiri Silsila during the Mughal rule, and this order was popular in Punjab. Initially ये कादिरी सिलसिला भी पंजाब में बड़ा मशहूर था, पंजाब में बड़ा लोकप्रिय था। Another famous saint of this order was Shah Badakhshani. Badakhshan Afghanistan के एरिया के अंदर एक रीजन है, तो इसीलिए वो शायद वहां से आए थे, इसलिए उनको शाह बदख्शानी कहा जाता था। The Mughal princess Jahan Ara and her brother Dara Shikoh were disciples of this silsila. ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इसको याद रख लीजिएगा कि जहां आरा और दारा शिकोह जो मुगल शहजादे और शहजादी थे, शाहजहां के बेटे बेटी, ये दोनों ही इस सिलसिले के पक्के फॉलोवर थे। Qadiris believed in the concept of Wahdat al Wujud, meaning unity of existence. क्योंकि मैंने कहा ना ये लिबरल सिलसिला था, तो इनका भी यही मानना था कि let everyone exist, unity of being, सभी मनुष्य एक हैं, that is God and his creation are one and similar. मतलब ये वो कहीं ना कहीं ये God and his and his creation are one and similar, ये थ्योरी किससे मैच करती दिख रही है आपको? अद्वैत से। अद्वैत में भी यही कहा गया है ना कि शंकराचार्य ने कहा है कि ईश्वर और आत्मन, सॉरी ब्रह्मन और आत्मन एक ही है, आत्मन ब्रह्मन से ही निकला, उसी का एक हिस्सा है। बिल्कुल वही अद्वैत की फिलॉसफी यहाँ पे भी कह रही है। The saints of this silsila dismissed orthodox elements. तो इस सिलसिले के सेंट्स भी, जैसे कि मैंने कहा फ्री स्पिरिटेड सिलसिला था, लिबरल सिलसिला था, सेक्युलर सिलसिला था, तो इन्होंने भी वो सारी एक्टिविटीज जो ऑर्थोडॉक्सी की तरफ ले जाती थी उनको डिस्कार्ड किया, उनको डिसमिस किया था। तो ये सारे मेजर सिलसिले थे सूफियों के। अब इसके बाद हम बात करते हैं, चलो ये तो कॉपी हो गया है यहाँ पे, एक ही स्लाइड है ये दोनों। अब हम सल्तनत पीरियड के कल्चर की तरफ बढ़ के एक और महत्वपूर्ण पहलू के ऊपर बात करेंगे कि सल्तनत पीरियड की जितनी भी हिस्ट्री हमने बात करी या थोड़ी बहुत जो बची हुई है उसकी बात करेंगे, तो ये सारी इंफॉर्मेशन का सोर्स क्या है? ये सारी इंफॉर्मेशन का मेजर सोर्स है उस दौर के अंदर लिखी गई बहुत सारी किताबें। तो बहुत सारा पर्शियन लिटरेचर उस दौर के अंदर लिखा गया था और उस पर्शियन लिटरेचर के बेसिस पे हमको सल्तनत पीरियड के रूलर्स और उनकी एक्टिविटीज़ और उनके पॉलिटिक्स और बैटल्स की बहुत सारी मेजर इंफॉर्मेशंस मिलती है। तो आइए एक एक करके सारे मेजर लिटरेचर्स को देखते हैं और समझते हैं कि कौन से लिटरेचर से हमको किस दौर की और क्या इंफॉर्मेशन मिलती है। <coughs> सबसे पहला नाम लिखा है यहाँ पे चचनामा अबू बक्र। तो ये जो चचनामा अबू बक्र है ये काफी मेजर लिटरेचर है और ये मेजर लिटरेचर का सब्जेक्ट मैटर क्या है? Conquest of Sindh by Muhammad bin Qasim. लगभग 712 एडी में मोहम्मद बिन कासिम का सिंध के इलाके पे कॉन्क्वेस्ट हो जाता है। तो वो जो सिंध के इलाके में उसका कॉन्क्वेस्ट होता है, उस सिंध के इलाके के कॉन्क्वेस्ट के बारे में, अच्छा वहां पे जो डायनेस्टी रूल करती थी राजा दाहिर की, वो चच डायनेस्टी थी। तो वो चच डायनेस्टी के ऊपर लिखा हुआ एक लिटरेचर है कि किस तरह से चच डायनेस्टी का फॉल हुआ था, तो वो भी आप याद रख लीजिएगा, against Raja Dahir of Chach dynasty. तो ये जो अर्ली या फर्स्ट मुस्लिम इन्वेजन की इंफॉर्मेशन हमको मिलती है मोहम्मद बिन कासिम के हमले की, इसकी, इसका सोर्स है चचनामा, जिसको अबू बक्र नाम के एक स्कॉलर के द्वारा लिखा गया है। फिर उसके बाद में एक महत्वपूर्ण विद्वान आता है जिसका नाम होता है अल बैरूनी। अभी जो अल बैरूनी होता है ये तीन महत्वपूर्ण लिटरेचर लिखता है। पहला तहकीक हिंद, जिसको किताबुल हिंद भी बोलते हैं, दूसरा कानून मसूदी और तीसरा जवाहिर अल जवाहिर। तो ये जो तीनों लिटरेचर्स होते हैं, इन तीनों लिटरेचर्स में सबसे महत्वपूर्ण लिटरेचर है किताबुल हिंद, जिसको तहकीक हिंद या किताब उल हिंद भी कहा जाता है। तो जब अल बैरूनी भारत में आया था, जब पंजाब के इलाके में महमूद गजनवी ने अपने एम्पायर को इस्टेब्लिश कर दिया था, या फिर महमूद गजनवी अलग-अलग इन्वेडिंग एक्सपेडिशंस के लिए भारत में गया था, तो अल बैरूनी भी उसके साथ एकम्पनी होके अलग-अलग जगह गया था।
और उस प्रोसेस में उसने भारत को जो समझा, खासतौर पे पंजाब के अंदर रह के, उसने भारत के कई ग्रंथों का अनुवाद किया और भारत की भाषाओं को भी सीखा और भारत के ग्रंथों को समझा। तो जो उसने भारत के ग्रंथों में पढ़ा और जो उसने भारत में देखा, वो सब कुछ उसने किताब उल हिंद या तहकीक हिंद के अंदर लिखा, जो कि उस ज़माने के भारत के इतिहास का एक बहुत मेजर सोर्स बन जाता है। और दूसरा कानून मसूदी। कानून मसूदी दरअसल मोहम्मद बिन तुगलक के बाद में सैयद सालार मसूद नाम का रूलर आया था, तो उसके दौर के ऊपर लिखा गया कुछ ग्रंथ है जो कि इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट फिर भी फैक्ट फैक्चुअली ध्यान रख लेना। और फिर जवाहिर अल जवाहिर, जवाहिर का मतलब होता है ज्वेल्स, तो ज्वेल्स के बारे में लिखी गई ये एक किताब थी जो क्योंकि भारत के अंदर बहुत सारे ज्वेल्स और ज्वेलरीज मिलते थे, उनको प्रोसेस किया जाता था, एक्सट्रैक्ट किया जाता था, तो उस सब के बारे में उसको टेस्ट कैसे करना है उस सब के बारे में ये जवाहिर अल जवाहिर के अंदर लिखा है। फिर एक बहुत महत्वपूर्ण किताब आती है हसन निज़ामी की लिखी हुई ताजुल मासीर। ताजुल मासीर एक ऐसी किताब है जो अर्ली फेज अर्ली फेज ऑफ सल्तनत, दिल्ली सल्तनत के शुरुआती फेज के ऊपर लिखी गई किताब है। किस तरह से मोहम्मद गौरी ने दो लड़ाइयाँ लड़ी पृथ्वीराज चौहान से, और किस तरह पहली लड़ाई में वो हारा, दूसरी लड़ाई में वो जीता, उसके बाद कौन-कौन सी लड़ाइयाँ हुई, किस तरह से शुरुआती रूलर्स ने रूल किया भारत में, ये सारी मेजर इंफॉर्मेशन हमको ताज उल मासीर से मिलती है जो हसन निज़ामी ने लिखी है। फिर एक और लिटरे एक और स्कॉलर आता है मिनहाज उस सिराज, जो नासिरुद्दीन महमूद के दौर तक की हिस्ट्री को लिखता है तबाकत नासिरी में। और फिर आता है भारत का तोता आमिर खुसरो, जो बहुत सारे लिटरेचर्स लिखता है। ये सारे literatures they are attributed to Amir Khusro. Amir Khusro को क्या कहा जाता है? तूतिया ए हिंद, ये टाइटल मिला है इसको, तूतिया ए हिंद या पैरट ऑफ इंडिया। खजानुल फुतू, खजानुल फुतू एक ऐसा लिटरेचर था जिसमें अलाउद्दीन खिलजी की जितनी भी कॉन्क्वेस्ट्स हुई थी उनके बारे में बताया है, क्योंकि बहुत सारी कॉन्क्वेस्ट में आमिर खुसरो ने भी अलाउद्दीन खिलजी को एक कंपनी किया था। आशिका एक रोमांटिक लिटरेचर था। आशिका लिटरेचर का सब्जेक्ट मैटर ये था कि जब गुजरात की कॉन्क्वेस्ट हुई थी तो अलाउद्दीन के कमांडर नुसरत खान और उलूग खान ने वहाँ से एक रानी पकड़ के लाई थी, कमला देवी, और उसको फोर्सफुली अलाउद्दीन खिलजी के हरम में फेंक दिया था। उसकी एक बेटी थी देवल देवी, जो जवान हो चुकी थी, टीन एज में आ चुकी थी और उसी की तरह बहुत सुंदर भी थी। अब अलाउद्दीन के मन में ये बात आई कि इसकी इस खूबसूरत बेटी से मैं अपने बेटे का निकाह करवा दूं। लेकिन देवल देवी का पिता अपनी पत्नी को तो नहीं बचा पाया था, लेकिन अपनी बेटी को जैसे तैसे बचाते हुए इधर उधर छुपता फिर रहा था। महाराष्ट्र के यादव डायनेस्टी के रूलर रामचंद्र यादव के बेटे शंकर देव यादव से उसने अपनी बेटी का विवाह भी करवा दिया था। लेकिन अलाउद्दीन उस लड़की को पकड़ के खिज्र खान के लिए लाने के लिए लालायित था और फाइनली वो पकड़ के ले आता है उसको, खिज्र खान से उसकी शादी करवा देता है फोर्सफुली। लेकिन आमिर खुसरो ने इस पूरे चैप्टर को एक रोमांटिक एंगल देने की कोशिश करी आशिका लिटरेचर में, और उसने ये पोर्ट्रे किया कि देवल देवी खिज्र खान को पसंद करती थी, खिज्र खान भी उसको प्यार करता था, और अलाउद्दीन खिलजी ने इन दो प्रेमियों को मिलाने का काम किया। तो इस तरह से हिस्ट्री का डिस्टॉर्शन करने की कोशिश की गई आशिका लिटरेचर में। लैला मजनू आपको पता ही है। किरान सादीन, किरान सादीन एक ऐसा लिटरेचर था जो कैकाबाद के दौर का लिखा हुआ था। मतलब कि बलबन का जो सक्सेसर आता है यंग लड़का कैकाबाद, तो कैकाबाद जब रूलर बनता है तब उसका बाप जिंदा था बुगरा खान, जो बंगाल का गवर्नर था, लेकिन दिल्ली में थ्रोन अज्यूम करने के लिए उसकी कोई इच्छा नहीं थी, तो वो अपने बेटे को आगे कर देता है। लेकिन एक बार एक ऐसा मौका आता है जब बुगरा खान को कहा जाता है कि तुमको दिल्ली के दरबार में आना पड़ेगा और सुल्तान के सामने सिजदा और पैबोस करना पड़ेगा। अब कैकाबाद तो बेटा था बुगरा खान का, लेकिन कमांडर्स और नोबल्स ने कहा कि नहीं, दिल्ली सल्तनत के प्रति अपनी वफादारी को साबित करने का यही एक तरीका है कि चाहे सुल्तान तुम्हारा बेटा ही क्यों ना हो, तुमको उसके सामने वैसे ही झुकना पड़ेगा आके, जैसे कि सुल्तान के सामने बलबन के ज़माने से रिवाज है झुकने का। तो ये आता है वहाँ पे और अपनी वफादारी साबित करने के लिए अपने ही बेटे के सामने सिजदा और पैबोस करता है। तो वो जो इमोशनल मोमेंट था, उस इमोशनल मोमेंट के बारे में किरान सादीन के अंदर आमिर खुसरो ने लिखा है कि फिर बाद में ये बाप अपने बेटे को समझाता है कि देखो तुम रूलर बन गए हो तो तुम्हें किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है, किन किन बातों को अवॉइड करना है, कौन कौन से डूज एंड डू नॉट्स बताता अपने बेटे को। तो it's all about that. And फिर तुगलकनामा जो गियासुद्दीन तुगलक और initial phase of Mohammad bin Tughlaq के ऊपर लिखा गया इतिहास था। फिर आता है जियाउद्दीन बर्नी का फतवा ए जहांगीरी। फतवा ए जहांगीरी, फतवा ए जहांगीरी एक हिस्टोरिकल बुक नहीं थी, it was a religious.
instruction book for sultans of Delhi. तो ये जो किताब है जियाउद्दीन बर्नी की फतवा ए जहांगीरी, इसमें उसने ये बताने की कोशिश करी कि दिल्ली के सुल्तानों को एक मुसलमान होने के नाते किस तरह से रूल करना चाहिए, उनके डूज एंड डू नॉट्स क्या होने चाहिए, क्योंकि उसके हिसाब से दिल्ली के मुसलमान रूलर्स इस्लाम के हिसाब से रूल नहीं कर रहे। तो ऐसा करना चाहिए उनको, और ऐसा करने के लिए उन्हें क्या-क्या करना चाहिए, वो फतवा ए जहांगीरी के अंदर उसने लिखा है। फिर जियाउद्दीन बर्नी ने तारीख फिरोज शाही लिखी है, जो कि ऑब्वियसली फिरोज शाह तुगलक तक के दौर का इतिहास है। मतलब जब से सल्तनत बनी है तब से लेके फिरोज शाह तुगलक के दौर तक के इतिहास के बारे में उसने लिखा है, with special focus on Firoz Shah Tughlaq period. फिर खुद फिरोज शाह ने एक लिटरेचर लिखा जिसको फुतूहते फिरोज शाही कहा जाता है। और फिर उसके बाद में एक और लिटरेचर यहाँ पे दिखाई देता है हमको, और ये जो लिटरेचर है ये लिटरेचर कहलाता है फिरोजाबादी का लिखा हुआ कमस। कमस लिटरेचर भी कोई हिस्टोरिकल लिटरेचर नहीं था। ये कमस लिटरेचर जो था ये एक अरबिक डिक्शनरी थी जो कि फिरोजाबादी ने लिखी थी। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ अरबिक डिक्शनरी। तो ये एक लेक्सिकोग्राफर था जिसको डिक्शनरी लिखने का आर्ट पता था, तो अरबिक वर्ड्स की डिक्शनरी इसने लिखी थी जिसको कमस कहा जाता था। फिर उसके बाद में फखरुद्दीन तारीख मुबारक शाही लिखते जो कि सैयद डायनेस्टी के दौर तक का इतिहास था। और फिर एक बहुत इंपॉर्टेंट इब्ने बतूता आता है जो मोहम्मद बिन तुगलक के दौर में आता है, हिस्ट्री ऑफ मोहम्मद बिन तुगलक। मोहम्मद बिन तुगलक के दौर का इतिहास इब्ने बतूता किताबुल रहला के अंदर लिखता है। तो ये वो सारे मेजर सोर्सेज हैं मध्यकालीन और दिल्ली सल्तनत के दौर के, जिससे हमको दिल्ली सल्तनत के दौर की पॉलिटिकल और कल्चरल हिस्ट्री के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा इंफॉर्मेशन मिलती है। तो ये सारी लिटरेचर्स को आप ध्यान रख लीजिएगा। फिर आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ के दिल्ली सल्तनत के दौर में कौन-कौन से डेवलपमेंट्स हुए थे, आर्किटेक्चरल डेवलपमेंट्स, जो कि अगेन उसके कल्चर का एक पार्ट है। तो इसको समझाने के लिए यहाँ पे मैंने एक फोटोग्राफ यूज किया है। ये जो फोटोग्राफ है, ये फोटोग्राफ है किसका, यहाँ पे अपन लिख देते हैं इसको फोटोग्राफ को, अलाई दरवाजा, an entrance gate built by Alauddin in the complex of Qutub Minar. तो दिल्ली सल्तनत के दौर के बहुत सारे आर्किटेक्चर इतने इंटैक्ट नहीं है जितने के मुगल पीरियड के आर्किटेक्चर है, लेकिन कुछ एक जो आर्किटेक्चर दिल्ली सल्तनत का आपको लगभग सारा आर्किटेक्चर कुतुब कॉम्प्लेक्स में देखने को मिल जाएगा। तो उसी कुतुब कॉम्प्लेक्स की एक परिपूर्ण बिल्डिंग जो पूरी हुई, ठीक से पूरी हुई है, वो ये अलाई दरवाजा है जो अलाउद्दीन खिलजी के दौर में बना था। तो इस दौर में क्या हुआ था, दिल्ली सल्तनत के दौर में एक नए आर्ट का उदय हुआ था जिसको बोलते हैं इंडो इस्लामिक आर्ट, या फिर इसको इंडो पर्शियन आर्ट भी कहा जाता है, क्योंकि इस आर्ट के अंदर बहुत सारे ऐसे फीचर्स थे, इस आर्ट के अंदर बहुत सारे ऐसे फीचर्स थे जो ओरिजिनली पर्शिया से इन्होंने लिए थे। इस तरह के आर्किटेक्चरल फीचर पर्शिया के अंदर यूज होते थे, जो पर्शियन कल्चर मुस्लिम वर्ल्ड में सबसे एलिट कल्चर माना जाता था। तो बहुत सारे ऐसे पर्शियन फीचर्स वो ले आए थे। पर्शियन लैंग्वेज तो लाए ही लाए थे अपने दरबार के अंदर, लेकिन बहुत सारे पर्शियन फीचर्स आर्किटेक्चर के भी ले आए थे और भारत में उनको बनाना शुरू कर दिया था। तो उस तरह के कौन-कौन से फीचर्स होते थे जो दिल्ली सल्तनत के आर्किटेक्चर में दिखाई देते? तो इसमें पहला फीचर जो बड़ा खास था, जो नया इंट्रोड्यूस हुआ था भारत में, वो था डोम। डोम यानी कि गुंबद। किसी भी बिल्डिंग के ऊपर, उसकी फ्लैट सरफेस के ऊपर एक हेमिस्फेरिकल शेप का आर्किटेक्चर बना दिया जाता था, जिसको डोम या गुंबद कहा जाता था। इस तरह के डोम और गुंबद से बिल्डिंग को एक ग्रैंड लुक भी मिलता था। तो ये डोम आर्किटेक्चर बड़ा पॉपुलर हुआ था यहाँ पे। ये पहला फीचर मैं बता रहा हूँ इंडो इस्लामिक आर्किटेक्चर का, डोम। फिर अगर दूसरा फीचर मैं आपको दिखाऊं तो दूसरा फीचर जो एक बहुत नया इंट्रोड्यूस हुआ था इंडो इस्लामिक आर्किटेक्चर में, उस फीचर को बोलते हैं ट्रू आर्च। ट्रू आर्च, दो तरह के आर्च होते हैं, एक तो आर्च होता है सिंपली और एक ट्रू आर्च होता है। आर्च तो ऐसा होता है कि भाई पत्थरों को जोड़ के जैसे आर्च बना दिया सो बना दिया, लेकिन ट्रू आर्च एक ऐसा आर्च होता है जिसमें पत्थरों को कुछ इस तरह से जोड़ा जाता है कि बीच में यहां पे एक की स्टोन बन जाता है। ये जो लाल रंग से हाईलाइट किया हुआ पत्थर आपको दिख रहा है, ये है की स्टोन।
यही वो की स्टोन होती, इसको की स्टोन इसलिए बोलते थे क्योंकि यही बाइंडिंग स्टोन होता था, यही वो स्टोन होता था जिसके ऊपर बाकी स्टोन रेस्ट किए हुए होते थे। बाकी स्टोन नीचे की तरफ रेस्ट किए हुए नहीं होते थे, बाकी स्टोन्स का पूरा दबाव इस स्टोन के ऊपर लगा हुआ रहता था। अभी ये स्टोन कुछ इस तरह से फिक्स किया जाता था कि जब तक ये स्टोन रहेगा तब तक ये आर्च गिरेगा नहीं, चाहे कितना भी भूकंप ही क्यों ना आ जाए, या इसको तोड़ने की भी कोशिश की जाए तो ये टूटे नहीं नीचे से, भूकंप भी आ जाए तो ये की स्टोन सारे शॉक्स को एब्जॉर्ब कर ले। लेकिन अगर आप की स्टोन को निकाल दो तो फिर इस आर्च को तोड़ना उतना ही आसान होता था। लेकिन की स्टोन सबसे ऊपरी हिस्से में बहुत ऊंचाई पे होता था तो उसको तोड़ना आसान नहीं होता था। और शायद मुझे लगता है कि उत्तर भारत में भूकंप बहुत आते होंगे, जो कि अभी भी आते हैं, तो इस तरह के भूकंपों से बचाने के लिए ये की स्टोन जैसे आर्किटेक्चर का डेवलपमेंट हुआ था कि अगर भूकंप भी आता है तो सारा वेव भूकंप का यहाँ पे आ जाए, इधर से भी यहाँ आ जाए, और ये स्टोन हिलेगा भी नहीं अपनी जगह से, क्योंकि दूसरे स्टोन्स के बीच पे ये फंसा हुआ है और सारा वेट अपने ऊपर लेके बैठा हुआ है। तो ये बहुत मजबूत स्टोन होता था, बहुत ही टैक्टिकली इसको प्लेस किया जाता था, और फिर इसके नीचे एक आर्च बन जाता था। और इसका एक बहुत बढ़िया एग्जाम्पल अगेन यहीं पे दिखाई देता है हमको। ये एक ट्रू आर्च का भी एग्जाम्पल है। ये जो मॉन्यूमेंट है, इस मॉन्यूमेंट में अलाई दरवाजे का जो एंट्रेंस गेट है, उस एंट्रेंस गेट के अंदर अगर आप ध्यान से देखोगे, यहाँ पे मैं मार्क नहीं कर रहा हूँ लेकिन आप यहाँ पे ध्यान से देखो तो आपको एक स्टोन अलग से फिक्स किया हुआ दिखाई दे रहा है। या फिर आप जाके देख लेना, या फिर आप किसी फोटोग्राफ में क्लोजली देख लेना, तो यहाँ पे आपको ट्रू आर्च पूरा दिखाई देगा, चाहे वो ये वाला गेट हो या ये वाला गेट हो। ये सारे ट्रू आर्चेस के एग्जाम्पल्स हैं, जो कि अगेन दिल्ली सल्तनत का एक नया फीचर था आर्किटेक्चर का। फिर तीसरा फीचर आता है दिल्ली सल्तनत के आर्किटेक्चर का, जिसको बोलते हैं मीनार्स, जिसको बोलते हैं मीनार्स या अंग्रेजी में मीनारेट्स। ये जो मीनारें होती थी, आप समझ ही गए होंगे कौन सा फीचर है। अच्छा, ये भी कुतुब कॉम्प्लेक्स का ही फीचर है ना। यहाँ पे आपको अलाई दरवाजा दिख रहा है, उसके ऊपर डोम दिख रहा है, यहाँ पे आर्च दिख रहा है, और इसी कॉम्प्लेक्स के अंदर कुतुब मीनार बना हुआ है। तो ये एंट्रेंस गेट इस तरह से था यहाँ का। तो ये जो फीचर है ना मीनार, ये एक इस्लामिक फीचर है जो अरब वर्ल्ड से आया था। अरब वर्ल्ड में मस्जिदें हुआ करती थी, और क्योंकि इस्लाम नया नया आया था तो बहुत सारे लोगों को प्रेयर के टाइम्स के बारे में शायद पता नहीं होता होगा, इसीलिए इस तरह के मीनार बनाए जाते थे अरब वर्ल्ड में, जिसके ऊपर चढ़ के मुअज्जिन अजान दे के लोगों को अवेयर करता था कि नमाज का प्रेयर ऑफर करने का टाइम हो गया है। तो इस तरह से मीनारें बननी शुरू हुई। लेकिन ये वाली जो मीनार है ना, ये मीनार प्रेयर का कॉल करने की मीनार तो बिल्कुल भी नहीं थी, क्योंकि बहुत ऊंची मीनार थी। इसको बनाना शुरू किया था कुतुबुद्दीन ऐबक ने और ख़त्म किया था इल्तुतमिश ने। तो ऐसा मत सोचना कि क्योंकि ये बहुत ऊंची मीनार थी इसीलिए इतना टाइम लगा। ऐसा कहा जाता है कि कुतुबुद्दीन ऐबक की डेथ हो गई थी चार साल में, कहा क्या जाता हो ही गई थी, तो उसके बाद ये कंप्लीट नहीं हो पाई थी उस समय तक। तो फिर इसको कंप्लीट करवाने का काम किसने किया था? इल्तुतमिश ने किया था। तो आप वैसे तो बहुत सिंपल सी चीजें आप याद रख लोगे, लेकिन मैं लिख देता हूं कि कमीशन्ड बाय ऐबक और कंप्लीटेड बाय इल्तुतमिश। और इस तरह की मीनारें जनरली मस्जिदों के आसपास बनती थी जिसके ऊपर मुअज्जिन कॉल करते थे, लेकिन ये मीनार शायद अपनी पावर बताने के लिए बनाई गई थी, अपना रुतबा बताने के लिए, या अपनी कॉन्क्वेस्ट को जो इंडिया में तुर्कों ने कॉन्क्वेस्ट करी थी उसको कमेमोरेट करने के लिए बनाई गई थी। कुछ कंट्रोवर्सीज के साथ ये भी जुड़ी हुई है कि ये शायद एक विष्णु स्तंभ हुआ करता था। तो अगर अपन अभी कंट्रोवर्सी के ऊपर नहीं जाएंगे, जो प्रचलित चीज़ें किताबों में लिखी हुई है उसके आधार पे ही जो फैक्ट समझ में आ रहा है वही अपन मान लेते हैं। आगे बढ़ते हैं और आर्किटेक्चर की तरफ। तो ये जो आप बहुत ही अच्छे पैटर्न देख रहे हो, इस पैटर्न को कहा जाता है एरेबिस्क। तो एरेबिस्क क्या होता है? एरेबिस्क होता है arrangement of geometric patterns in a symmetry. अब क्या होता था, देखो इसमें प्रॉब्लम, प्रॉब्लम नहीं है, तो बात ऐसी थी कि ये क्यों बना। तो ये इसलिए बना था क्योंकि दिल्ली सल्तनत की जो रूलर्स जब कंस्ट्रक्शंस करवा रहे थे, देखो पहले जो भारत के करने वाले तो भारत के कारीगर ही थे कंस्ट्रक्शन, तो अब भारत के कारीगरों के ऊपर ये रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि वो इमारत को सुंदर बनाए, लेकिन लिमिटेशन ये थे कि मूर्तियां नहीं बना सकते। भारत के कारीगर मूर्तियां बनाने में बड़े एक्सपर्ट होते थे, लेकिन मुसलमान रूलर्स ने कहा कि भैया हमारे रिलीजन में, हमारे कल्चर में मूर्तियां बनाना प्रोहिबिटेड है। अब क्या किया जाए, दीवार को सपाट छोड़ दे तो सुंदरता नहीं दिखेगी, और अगर मूर्तियां बना दें तो बनवाने वाले का धर्म भ्रष्ट हो जाएगा। तो बीच का रास्ता निकाला गया कि भाई कुछ ऐसे शेप्स उकेरे जाएं दीवार के ऊपर जो देखने में तो बड़े सुंदर लगे लेकिन उसका कोई मीनिंग ना निकले, जैसे एरेबिस्क पैटर्न्स। तो जैसे मैंने कहा arrangement of geometric patterns in a symmetry. अब यहां पे आप देखोगे तो कुछ भी नहीं है, आप इसको फूल पत्ती मान सकते हो या कुछ ज्योमेट्रिक पैटर्न्स मान सकते हो जिनको सिमेट्री में अरेंज किया गया।
लेकिन जैसे ही वो सिमेट्री और ज्योमेट्रिक पैटर्न्स की निकल के आती है, सरफेस के ऊपर कार्व होके आती है, तो वो देखने में आंखों को बहुत अच्छी लगती है। और इस तरह से ये एक ऐसा आर्ट डेवलप हो गया कि इसमें मूर्तियां भी नहीं बन रही थी, रिलीजन का फॉरवर्डिंग भी नहीं हो रहा था और दीवारें सपाट भी नहीं छूट रही थी, उनको कोई ब्यूटी मिल रही थी। तो ये इस तरह से अरेबिस्क आर्ट डेवलप हो गया। फिर ऐसे ही कैलीग्राफी भी डेवलप हुआ। यहाँ पे भी आप देख रहे हो, इसको बोलते हैं कैलीग्राफी। ये दोनों ही फोटोग्राफ जो है कुतुब मीनार की सरफेस के ऊपर है। कैलीग्राफी आप सभी जानते हो, सुंदर हैंड राइटिंग को बोलते हैं। तो एक और तरीका सपाट दीवारों को सुंदर बनाने का कैलीग्राफी था। तो उसमें ये लोग क्या करते थे, writing of Quranic verses on the walls. मस्जिद की, पैलेस की, मीनारों की, दीवारों की सतह पे ये लोग कुरानों की आयतों को अरबिक में या पर्शियन में इस तरह से लिखते थे कि भले ही देखने वाले को समझ आए या नहीं आए, लेकिन देखने में सुंदर बड़ी लगे। तो यहाँ पे भी आप देख सकते हो कि कुरानों की वर्सेस यहाँ पे इन्होंने लिखी हुई है, आयतें यहाँ पे लिखी हुई है। जैसे ये आपको दिख रही आयत लिखी हुई है, ये आपको दिख रही आयत लिखी हुई है, राइट। तो ये सब कुरानों की आयत लिखी हुई है यहाँ पे, जो कि अपने को ऑब्वियसली पढ़ना नहीं आती, लेकिन कोई अरबिक पर्शियन जानता हो तो इनको पढ़ सकता है। बट देखने में ऐसा लगता है कि दीवार के ऊपर कोई नक्काशी की गई है, और क्योंकि उसको बहुत ही सिमेट्री के साथ किया जाता है तो वो देखने में अच्छी भी लगती है। तो ये भी एक महत्वपूर्ण फीचर था दिल्ली सल्तनत के आर्किटेक्चर का। तो ये सारे मेजर फीचर्स थे दिल्ली सल्तनत के आर्किटेक्चर के। और इसके बाद में एक और फीचर है जिसको बोलते हैं परफोरेटेड विंडोज। इसको दो तीन नामों से बुलाया जाता है। एक जो नाम इसके लिए भारत में कॉमन है वो है जाली वर्क। ये जाली मतलब वो नकली वाला जाली नहीं है, ये सच में जो जालियां होती है वो वाला जाली है, या फिर अंग्रेजी में इसको बोलते हैं परफोरेटेड विंडोज। तो ये जाली वर्क या जाली वर्क या परफोरेटेड विंडोज, ये एक नया फीचर था जिसमें आप देख सकते हो कि जो विंडो है उस विंडो के ऊपर अगेन अलग-अलग ज्योमेट्रिक पैटर्न में सिमेट्री के साथ में होल्स किए हुए हैं, और इन होल्स के अंदर से आप अगर खड़े होके बाहर देखते हो तो आप बाहर सब कुछ देख सकते हो, लेकिन बाहर वाला आपको नहीं देख सकता। तो एक यूज तो इसका ये होता था कि जो दिल्ली सल्तनत की फैमिलीज होती थी उसमें जो लेडीज होती थी वो कोई प्रोसेशन अगर बाहर निकल रहा हो तो अपनी खिड़की के अंदर से उस प्रोसेशन को देख सकती थी।
लेकिन कोई भी बाहर से उनको नहीं देख सकता था। तो वो जो पर्दा सिस्टम बहुत प्रबल हो गया था मध्यकालीन युग में, खास तौर पे दिल्ली सल्तनत की महिलाओं को लेके, तो वो पर्दा सिस्टम इसमें फॉलो भी हो रहा था और स्त्रियों को देखने को भी मिल रहा था बाहर की दुनिया पर इसी जाली से। दूसरा, इस जाली से छन के रोशनी जब आती थी तो वो जो ज्योमेट्रिक पैटर्न्स के आकार होते थे, बिल्कुल वो आकार लेकर फर्श के ऊपर पड़ती थी, तो उससे फर्श भी देखने में बड़ी सुंदर लगती थी। ऐसा लगता था कि उस पैटर्न की टाइल्स लगाई हुई है, बट आप समझ सकते हो कि वो सूरज के चल चढ़ने और ढलने के साथ में ये पैटर्न लंबे और छोटे हो सकते थे, बट इट लुक्ड ब्यूटीफुल। और ये भी एक खास फीचर था दिल्ली सल्तनत के आर्किटेक्चर का। अब इसके बाद आगे बढ़ते हैं अपन और इसके बाद आगे बढ़ के बात करते हैं Rana Sanga and the rise of Rajputana. अब देखो, इससे पहले कि मैं मुगल्स के राइज के ऊपर आऊं या Sher Shah Suri की बात करूं, मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि राजस्थान के अंदर बहुत तेजी से राणा संग्राम सिंह एक बड़ी शक्ति के रूप में उभरते जा रहे थे। और कुछ एक ऐसी लड़ाइयां हैं जो किताबों के अंदर मेंशन नहीं की जाती, I don't know क्यों मेंशन नहीं की जाती, लेकिन ये दिखाता है कि राजपूताना कितना शक्तिशाली हो चुका था उस जमाने में, पर्टिकुलरली राणा संग्राम सिंह की लीडरशिप में। राणा संग्राम सिंह उसी सिसोदिया राजपूत राजवंश से आते थे जिस सिसोदिया राजपूत राजवंश ने अलाउद्दीन खिलजी को हरा के 1308 में चित्तौड़ के किले को दोबारा जीता था। और उसके बाद में इसी सिसोदिया राजपूत राजवंश के राजा हमीर सिंह सिसोदिया ने मोहम्मद बिन तुगलक को भी बुरी तरह से हराया था, जिसके बारे में मैंने आपको बताया अभी था। लेकिन आज मैं उसी सिसोदिया राजपूत वंश के एक और राजा के बारे में आपको बताऊंगा जो बड़े शक्तिशाली थे और जिन्होंने राजपूताना को एग्रेसिवली आगे बढ़ाया था और दिल्ली सल्तनत की जितनी भी डोमिनेंस थी उस सारी डोमिनेंस को पूरी तरह से खत्म करके रख दिया था दो लड़ाइयां लड़के। और वो ऐसे तो इन्होंने बहुत सारी लड़ाइयां लड़ी थी, इन्होंने मालवा के सुल्तानों से भी लड़ाई लड़ी थी, गुजरात के सुल्तानों से भी लड़ाई लड़ी थी, राजस्थान के कई दूसरे रजवाड़ों के साथ में भी युद्ध करके उनको भी पराजित किया था और पराजित करके उनको अपने साथ जोड़ के कॉन्फेडरेसी बना ली थी। लेकिन यहाँ पे दिल्ली सल्तनत की जो इंपीरियल पावर थी, उस इंपीरियल पावर को इन्होंने दो बार डिफीट किया था। तो मैं चाहता हूं कि दोनों लड़ाइयां जो इन्होंने जीती थी आप एक बार देख लीजिए। पीले और सुने, पीले और सेफ्रॉन कलर में ये दोनों लिखी हुई है। पहले लिखा हुआ है बैटल ऑफ खिटौली, 1517 में ये लड़ाई हुई थी। Rana Sanga challenged the Delhi forces in near Khitoli village eastern Rajasthan. ये जो ईस्टर्न राजस्थान का इलाका था ये दिल्ली सल्तनत के पकड़ में था। राणा संग्राम सिंह ये चाहते थे कि इस इलाके को छुड़ा लिया जाए दिल्ली सल्तनत के से। तो राणा संग्राम सिंह को अपनी कॉन्फेडरेसी के ऊपर बड़ा भरोसा था और इसीलिए उन्होंने खिटौली गांव, जो कि पूर्वी राजस्थान में हाड़ौती क्षेत्र में है, वहां पे अपनी सेना को आगे बढ़ा के सीधे दिल्ली सल्तनत को चुनौती दे दी। दिल्ली सल्तनत का रूलर उस जमाने में इब्राहिम लोदी नया नया ही बना था और बड़ी तेजी से इब्राहिम लोधी बैटलफील्ड में इनका मुकाबला करने के लिए आता है। लेकिन इस लड़ाई का नतीजा ये होता है कि रिलेटिवली आसानी से राजपूतों की जीत हो जाती है। दिल्ली सल्तनत की फोर्स एक भयंकर और जोरदार हमले की वजह से इस लड़ाई को हार भी जाती है और ज़्यादातर दिल्ली सल्तनत के सोल्जर्स और कमांडर्स दिल्ली की तरफ, आगरा की तरफ रिट्रीट कर जाते हैं। लेकिन इब्राहिम लोधी का एक बेटा, इब्राहिम लोधी का एक बेटा जो कि शहजादा था, वो पकड़ में आ जाता है राजपूतों के और राजपूत उसको पकड़ के रखते हैं और उसको कई दिनों बाद छोड़ते हैं, जब दिल्ली की तरफ से एक बहुत बड़ी अमाउंट इनको मिलता है फिरौती का, रैंसम का, और उसके बाद इस राजकुमार को छोड़ा जाता है। तो ये दिल्ली सल्तनत के डिक्लाइन में एक बहुत बड़ा स्टेप, एक बहुत बड़ा माइलस्टोन था कि राजपूताना, जिसके ऊपर दिल्ली सल्तनत ने काफ़ी समय खासतौर पे अलाउद्दीन खिलजी के दौर में डोमिनेट किया था, या फिर अगर अपन सही मायने में देखें ना तो दिल्ली सल्तनत ने सिर्फ अलाउद्दीन की खिलजी के दौर में ही राजपूताना के ऊपर डोमिनेट किया, बाकी तो फिर कोई ऐसा रूलर रहा नहीं जो राजपूताना को डोमिनेट करके रख पाया हो। हाँ, गयासुद्दीन तुगलक के दौर में भी दिल्ली सल्तनत की ताकत इतनी थी कि राजपूताना डोमिनेटेड था, लेकिन मोहम्मद बिन तुगलक को हरा दिया था हम्मीर सिंह सिसोदिया ने। और उसके बाद राणा कुंभा भी आए थे, राणा कुंभा ने भी बड़ा जोर लगाया था और दिल्ली सल्तनत को हावी नहीं होने दिया था। और अब राणा संग्राम सिंह आए थे, जिन्होंने ओपन बैटल फील्ड में दिल्ली की सेना को हरा के वो दिल्ली की सेना की इनविंसिबिलिटी का मिथि तोड़ दिया था। लेकिन उससे भी बड़ी जीत हासिल इनको हुई थी 1519 में, जो धौलपुर की लड़ाई में हुई थी, जो कि अगेन आप जानते हो राजस्थान में सिचुएटेड है। ये लड़ाई दो साल बाद हुई थी 1519 में। इब्राहिम लोधी को ऐसा लगा कि क्योंकि मैं नया नया रूलर बना था और चीज़ें मैं सेट कर रहा था, इतने में इन्होंने मौका देख के हमला कर दिया और हमें हरा दिया, लेकिन हम हारे हुए इलाके इनसे वापस छीनेंगे। अब हम तैयार हैं, अब हम सेटल्ड हो चुके हैं, तो हम हमला करेंगे मेवाड़ के ऊपर और उनसे हारे हुए इलाके वापस छीन लेंगे। तो इब्राहिम लोदी ने लगभग चालीस हजार की फोर्स इकट्ठी करके मेवाड़ के ऊपर हमला करने के लिए कूच किया आगरा की तरफ से। अब राणा संग्राम सिंह के साथ में ये सीन था कि उनकी, उनका एक दुश्मन गुजरात में भी बैठा हुआ था, गुजरात का सुल्तान। एक दुश्मन राणा सांगा का मालवा में भी बैठा हुआ था, मालवा का सुल्तान, और एक दुश्मन दिल्ली सल्तनत की सरहद पे था। तो राणा संग्राम सिंह अपनी पूरी सेना दिल्ली सल्तनत के सामने नहीं लगा सकते थे। राणा संग्राम सिंह को अपनी सैनिक टुकड़ी का एक बड़ा हिस्सा गुजरात की सीमा पे और एक बड़ा हिस्सा मालवा की सेना पे हमेशा, मालवा की सरहद पे हमेशा तैनात करके रखना था।
और जो अचानक हमला किया इब्राहिम लोदी ने चालीस हजार की टुकड़ी के साथ में, तो उस समय राणा संग्राम सिंह के पास में लगभग सिर्फ दस हजार सैनिक थे जिनके साथ में मिलके वो मुकाबला कर सकते थे। लेकिन राणा संग्राम सिंह बहादुर थे और उनको अपने दस हजार सैनिकों के ऊपर पूरा भरोसा था। दस हजार से थोड़े से ज्यादा थे इनके सैनिक, मान लीजिए पंद्रह हजार के आसपास इनके सैनिक थे। मैं उसको करेक्ट कर देता हूं कि यहां पे फिफ्टीन थाउजेंड सोल्जर्स मान लीजिए आप, क्योंकि दस हजार की तो इनकी कैवलरी थी और पांच हजार की इनकी इन्फेंट्री थी। तो ये पंद्रह हजार सैनिक और अभी भी सामने दिल्ली सल्तनत की फोर्स चालीस हजार की तादाद में थी। लेकिन इस लड़ाई के अंदर जो हुआ वो भारत की मिलिट्री हिस्ट्री के अंदर अपने आप में एक बहुत बड़ा माइलस्टोन है, जिसको बताया जाना चाहिए कि दस हजार की राजपूत कैवलरी ने चालीस हजार या पूरे चालीस हजार तुर्कों की, अफगानों की कैवलरी नहीं थी, अफगानों की कैवलरी तीस हजार की थी। कैवलरी मतलब घुड़सवार सेना। तो अफगानों की थर्टी थाउजेंड की घुड़सवार सेना थी और दस हजार उनकी इन्फेंट्री थी। राजपूतों की दस हजार की घुड़सवार सेना थी और पांच हजार की उनकी इन्फेंट्री थी। लेकिन इस लड़ाई में राणा संग्राम सिंह की स्ट्रैटेजी क्लियर थी कि हमारे दस हजार पूरी ताकत से, इंटेंसिटी से इतना जोरदार हमला करेंगे शत्रु के तीस हजार घुड़सवारों के ऊपर कि उनके पांव उखड़ जाए। और वही हुआ। जब ये युद्ध में गए राणा संग्राम सिंह, तो वैसे तो हमला राणा संग्राम सिंह के ऊपर हुआ था, लेकिन युद्ध भूमि में जाके इन्होंने अग्रेसर का रोल बना लिया कि अब मैं हमला करूंगा इनके ऊपर, और इतना जोरदार हमला किया ये दस हजार की कैवलरी फोर्स ने इब्राहिम लोदी की बीस हजार की कैवलरी फोर्स के ऊपर, तीस हजार सॉरी तीस हजार की कैवलरी फोर्स के ऊपर, कि कुछ ही घंटों में उनके पांव उखाड़ दिए। पहले ही हमले में इतने तेज बस्ट के साथ में यह हमला किया गया था। <coughs> सॉरी, अफगानों के कई कमांडर्स और सैनिक तो वहीं काट डाले गए, पहले हमले में ही काट डाले गए और बचे हुए बुरी तरह से घायल हो गए। राजपूतों को भी बहुत चोटें लगी थी, उनके भी कई सैनिक वीर गति को प्राप्त हुए थे, लेकिन इतना अग्रेशन के साथ में यह हमला किया गया था कि अफगान इतने अग्रेशन के हमले को झेलने के लिए तैयार नहीं थे और उनको इमीडिएटली रिट्रीट करना पड़ा। उनको इमीडिएटली रिट्रीट करना पड़ा। इब्राहिम लोधी जो खुद लीड कर रहा था इस बैटल में, और पिछले बैटल में भी इब्राहिम लोधी ने लीड किया था, दोनों ही बार उसको बैटलफील्ड से पीछे हटके वापस आगरा की तरफ भागना पड़ा। The Rajput assault was so ferocious that many of the Afghans were killed in the first hour and many fled from the battlefield, including Ibrahim. The Rajput victory resulted in extending its control over large parts of Malwa.
और इसी जीत के साथ में पूर्वी मालवा के इलाके, मध्य प्रदेश के उत्तरी इलाके के ऊपर राजपूतों का राणा संग्राम सिंह का कंट्रोल एस्टैब्लिश हो गया। तो ये जो दो लड़ाइयाँ लड़ी थी, खिटौली की लड़ाई और धौलपुर की लड़ाई, जो दोनों ही लड़ाइयाँ आज के राजस्थान में हुई थी, इसी के साथ राणा संग्राम सिंह ने राजपूताना और मालवा के इलाके से दिल्ली सल्तनत के होल्ड को साफ करके रख दिया था। और अब उनका कॉन्फिडेंस ऐसा था कि वो दिल्ली के ऊपर भी चढ़ाई करने के बारे में प्लान बनाने लग गए थे और शायद ये हो भी जाता, लेकिन मोहम्मद ज़हीरुद्दीन बाबर एक मुगल इन्वेडर आ जाता है और उसके बाद में चीज़ें, इक्वेशंस बहुत बदल जाती हैं। तो ये राणा संग्राम सिंह का उदय हो गया था राजस्थान में। दस हजार की टुकड़ी जब तीस हजार की टुकड़ी को डिफीट कर दे तो आप समझ सकते हो कि ये लोग मिलिटरीली कितना हाई कॉन्फिडेंस में आ चुके थे। फिर मुगल्स का, जैसे कि मैंने कहा कि इस सबके बीच में बाबर आ जाता है और बाबर आता है और बाबर आके इक्वेशंस चेंज कर देता है और ये सब कुछ शुरू होता है फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत से। बाबर एक चगताई तुर्क था, जैसे कि यहाँ पे लिखा भी हुआ है। चगताई तुर्क क्यों कहते थे बाबर को? क्योंकि बाबर का जो बाप था वो तुर्क था, उमर शेख मिर्जा, तैमूर के खानदान से। तो यहाँ पे मैं वही लिख देता हूं, बाबर एक तरफ से तैमूर का डिसेंडेंट था पिता की तरफ से, और मां की तरफ से इसकी मां का नाम था कुतलुग निगार खानम। तो ये जो कुतलुग निगार खानम थी ये मंगोलों के परिवार से आती थी, चंगेज खान के परिवार से आती थी। तो दूसरी तरफ बाबर के मां की तरफ से जो डिसेंडेंट, सॉरी डिसेंडेंट्स थी, मां की तरफ से जो एंसेस्टर्स थे वो थे मंगोल। और मंगोलों का जो लीडर इनकी तरफ से जो कुतलुग निगार खानम का बाप था उसका नाम था चगताई खान। तो इसीलिए एक तरफ से चगताई का डिसेंडेंट था, दूसरी तरफ से ये तैमूर तुर्क का डिसेंडेंट था, तो इसीलिए इसको चगताई तुर्क कहा जाता था। कुतलुग निगार खानम का बाप कौन? चगताई खान। तो एक तरफ से चगताई खान का फैमिली, दूसरी तरफ से तैमूर की तुर्क फैमिली, तो तुर्क और चगताई तो बन गया चगताई तुर्क। तो ऐसा था बाबर का ओरिजिन। बाबर ओरिजिनली रहने वाला था उज्बेकिस्तान का। इसका अफगानिस्तान से या भारत से कोई लेना देना था नहीं। उज्बेकिस्तान में ये पैदा हुआ था और अपनी जिंदगी के शुरुआती दस साल भी इसने वहीं बिताए थे। लेकिन उस समय इसके फादर उमर शेख मिर्जा की डेथ हो जाती और फिर इसके चाचाओं के मन में लालच आ जाता है थ्रोन को लेके, तो ये बाबर को मारना चाहते थे, लेकिन बाबर के कुछ लॉयल्स होते जो उसके फादर के लॉयल्स थे, वो उसको बचा के ले जाते और बचा के अफगानिस्तान ले आते। अब अफगानिस्तान में इनकी जो छोटी मोटी फोर्स थी, ये लोग काबुल और उसके आसपास के एरिया को जीत के वहां पे एक टेम्परेरी रूल इस्टेब्लिश कर लेते अपना। लेकिन इनका लाइफ में एक ही ऑब्जेक्टिव था, वापस उज्बेकिस्तान जाना और अपने रूल को री इस्टेब्लिश करना वहां पे। लेकिन प्रॉब्लम यह थी कि इनके पास में बड़ी आर्मी नहीं थी और बड़ी आर्मी बनाने के लिए पैसा चाहिए था, वो पैसा भी इनके पास में नहीं था। तो फिर बाबर ने एक हथकंडा अपनाया कि उसको दिखा कि भाई हिंदुस्तान भी पास में ही अब अफगानिस्तान से, क्यों ना हिंदुस्तान के ऊपर हमले करके उनके गांवों और शहरों को लूटा जाए, जिससे हमको ज़रूरी पैसा मिल जाए। उस पैसे के दम पे हम एक सेना बनाएंगे और वापस अपने मादरे वतन को जीत लेंगे, यानी कि अपने मदरलैंड को जीत लेंगे जहां से हमको खदेड़ा गया है। तो इसने पंजाब के इलाके में छुटपुट लूटपाट के हमले करने शुरू किए। उन दिनों भारत में दिल्ली सल्तनत में इब्राहिम लोदी का रूल चल रहा था। इब्राहिम लोदी के रवैये से उसके, इब्राहिम लोदी काफ़ी अथॉरिटेटिव पर्सन था, तो उसके रवैये से उसके कई फैमिली मेंबर्स और उसके कमांडर्स नाराज थे, परेशान थे। इसीलिए इब्राहिम लोदी के एक चाचा जो पंजाब में गवर्निंग किया करते थे, जिनका नाम था दौलत खान लोदी, इन्होंने बाबर को एक सलाह दी। उन्होंने कहा कि आप मेरे इलाके में आके गांव शहरों को लूट रहे हो, इससे अच्छा आप दिल्ली को जाके लूट लो। आपको पैसा चाहिए, वो एक झटके में आपको दिल्ली से मिल जाएगा, फिर आप अपनी बड़ी सेना बना के जाके जीत लेना अपने मादरे वतन को। बाबर को ये सुझाव इनिशियली तो अच्छा नहीं लगा, लेकिन बाद में उसने इस सुझाव को मान लिया और उसने दौलत खान लोदी के मदद से पंजाब में घुस के दिल्ली की तरफ एक बड़ा हमला किया और उसी प्रोसेस में पानीपत की लड़ाई होती है। अब जहां तक बाबर की फोर्सेस का सवाल है तो बाबर की फोर्सेस पंद्रह हजार से लेके पच्चीस हजार के बीच में थी, या यूं कहूं कि बाबर बाबरनामा में लिखता है, तुजुके बाबरी में लिखता है कि साढ़े बारह हजार की उसकी फोर्सेस है और इब्राहिम लोदी की फोर्सेस को एक लाख की बताता है। तो ये कौन सी डेयर डेविलरी थी कि साढ़े बारह हजार की फोर्स लेके वो एक लाख की फोर्स से भिड़ने के लिए आ गया। अगर हम इस फिगर को थोड़ा प्रैक्टिकली भी लें तो भी मॉडर्न हिस्टोरियंस ये मानते हैं कि बाबर की फोर्सेस कम से कम सत्रह बीस हजार की तो रही होगी और इब्राहिम लोदी की फोर्सेस अगर एक लाख नहीं तो अस्सी हजार तो रही ही होगी। तो फिर भी बीस हजार की फोर्स लेके ये अस्सी हजार से लड़ने कैसे आ गया? तो बाबर के पास में थे फायर आर्म्स।
बाबर के पास में थी तोपें और बंदूकें। ध्यान रहे, साल 1526 चल रहा है और अभी भारत में तोपें और बंदूकें सिर्फ विजयनगर के राजा कृष्णदेव राया को मिली है पुर्तगालियों से, और वो फार साउथ इंडिया में है, वो आने नहीं वाले यहाँ पे। और बाकी हिंदुस्तान के अंदर अभी तक किसी को बंदूकें और तोपें मिली ही नहीं है, क्योंकि पुर्तगालियों ने वादा किया था कृष्णदेव राया को कि आपको एक्सक्लूसिवली बेचेंगे। तो इसीलिए अभी हिंदुस्तान में जो उत्तर भारत के युद्ध हो रहे थे वो सब तीर तलवारों से ही हो रहे थे। तो बाबर ये बात जानता था कि उत्तर भारत में मैं जिनसे लड़ने जा रहा हूं उनके पास में बंदूकें नहीं है, और बंदूक बड़ा गजब का हथियार है, ये उत्तर भारत के लोग जानते ही नहीं अभी। अगर मैं बीस हजार की सेना लेके भी बंदूकों और तोपों के साथ आता हूं तो मैं शत्रु की एक एक लाख की सेना को हरा सकता हूं। और इसी कॉन्फिडेंस के साथ में वो हिंदुस्तान में अपने से ज्यादा ताकतवर सेना से मुकाबला करने के लिए आ गया। और साथ ही बाबर की कुछ रणनीतियां भी थी कि उसकी कुछ टुकड़ियां दाएं बाएं से अचानक हमला करके दुश्मन को नुकसान पहुंचाने में बड़ी महारत रखती थी, जिसको तुलुगमा टैक्टिक्स कहा जाता था। तो अपनी तोपों और बंदूकों और तुलुगमा टैक्टिक्स, इन दोनों की मदद से बाबर ने पानीपत की पहली लड़ाई में इब्राहिम लोदी को ना सिर्फ हरा दिया, बल्कि इब्राहिम लोदी इस लड़ाई में मारा भी गया। और इसी के साथ में बाबर ने आगरा और दिल्ली को पूरी तरह अपने नियंत्रण में ले लिया। इनिशियली जब इब्राहिम की हार हुई, वो मारा गया, तो राणा संग्राम सिंह और उनकी राजपूत कॉन्फेडरेसी के अंदर हर्ष की लहर दौड़ गई कि ये तो बहुत अच्छा हुआ, हमारा एक शक्तिशाली शत्रु एक लुटेरे के हाथों ही खत्म हो गया। अब वो लुटेरा दिल्ली को लूटपाट करके चला जाएगा और फिर हम बड़ी आराम से दिल्ली के ऊपर दोबारा हिंदू पदपातशाही स्थापित कर देंगे। लेकिन ऐसा हुआ नहीं। बाबर दिल्ली और आगरा एक साल तक टिका रहा और जो सब उसके बारे में सोच रहे थे कि लूटपाट करके वापस मध्य एशिया चला जाएगा, ये हुआ नहीं। जब हिंदुस्तान इसके पास आया तो इसके मन में हिंदुस्तान की रिचनेस इसको दिखाई दी, यहाँ का रेवेन्यू दिखाई दिया, यहाँ का पैसा दिखाई दिया, तो इसने बोला कि हिंदुस्तान को छोड़ना नहीं है। लेकिन राणा संग्राम सिंह जो दिल्ली के ऊपर कब्जा करना चाहते थे, दिल्ली के तख्त पे, दिल्ली के सिंहासन पे हिंदू पदपातशाही को दोबारा स्थापित करना चाहते थे, उनके लिए बाबर अब एक चुनौती बन गया था। और इसीलिए उन्होंने तय किया कि वो अपनी मजबूत कॉन्फेडरेसी को लेके बाबर को चुनौती देंगे और उसको हराएंगे, चाहे ताकि दिल्ली के ऊपर दोबारा हिंदू पदपातशाही स्थापित की जा सके। बाबर भी ये बात जानता था कि अगर मुझे उत्तर भारत में रूल करना है तो राजपूतों से लोहा एक बार लेना ही पड़ेगा। वैसे बाबर और उसकी सेना ने राणा संग्राम सिंह और उनकी सेना की वीरता के कई किस्से सुन रखे थे, जिससे उनको काफी डीमोरलाइजेशन भी हुआ था। लेकिन फिर भी बाबर जानता था कि सही रणनीति और तोपों बंदूकों का एक्यूरेट यूज करके वो राणा संग्राम सिंह को भी पराजित कर सकता है।
तो इन दोनों के बीच में अगले साल 1527 में खानवा के मैदानों में लड़ाई होती, जो ईस्टर्न राजस्थान में सिचुएटेड थी। अब इस लड़ाई से पहले मुगलों और राजपूतों की सेनाएँ कई बहुत सारे महीनों से ये खानवा के आसपास के इलाकों में आके जमावड़ा लगा के बैठी हुई थी, लेकिन एक दूसरे से सीधा मुकाबला अभी ये कर नहीं रहे थे। कुछ छुटपुट मुकाबले इनके हुए थे, छुटपुट झड़पें इनकी हुई थी, और इन छुटपुट झड़पों ने, झड़पों में राजपूत सैनिकों ने मुगल सैनिकों को पूरी तरह से डोमिनेट कर लिया था। जब जब भी कोई छुटपुट झड़पें मुगल और राजपूत सैनिकों के बीच में हुई, उसमें हमेशा राजपूत सैनिक भारी पड़े और उन्होंने हमेशा मुगल सैनिकों की टुकड़ियों को हरा के खदेड़ के भेजा, जिससे मुगल सैनिकों का मोराल और डाउन होता गया। वो बाबर से कहने लग गए कि हम तो यहाँ लूटपाट करने आए थे, आपने हमको एक साल यहाँ पे रख दिया और अब आप हमको उनसे लड़ने के लिए बोल रहे हो जो इस देश के अंदर सबसे ज्यादा लड़ाकू और जंगजू माने जाते हैं। तो अब हमें जो करना था हमने कर लिया, क्यों ना वापस चलें अब अपने वतन उज़्बेकिस्तान, अफगानिस्तान। लेकिन बाबर जानता था कि उत्तर भारत जो मिल गया है इसको हाथ से जाने नहीं देना है, और ये लड़ाई तो हम लड़ेंगे और हमको जीतने की पूरी चांसेस भी है। तो बाबर ने अपने सैनिकों को मोटिवेट करने के लिए रिलीजन का सहारा लिया और बाबर ने क्या किया, बाबर ने डिक्लेयर्ड जिहाद अगेंस्ट राजपूत। बाबर ने क्या किया, राजपूतों के विरुद्ध जिहाद घोषित कर दिया। उसने अपने सैनिकों को कहा कि डरो मत, घबराओ मत और ये लड़ाई से पीछे मत हटो, भले ही तुम्हारा शत्रु तुमसे कितना भी शक्तिशाली तुम्हें लग रहा हो, लेकिन ये लड़ाई काफिरों के खिलाफ है, ये लड़ाई मुशरिकों के खिलाफ है, नॉन मुस्लिम्स के खिलाफ है, और इसीलिए एक मुसलमान होने के नाते तुम्हारा फर्ज है कि तुम ये लड़ाई लड़ो। अगर तुम इस लड़ाई में हार गए या इस लड़ाई में तुम मारे गए तो तुमको जन्नत मिलेगी, क्योंकि तुम जिहाद करते हुए मारे गए। और अगर तुम इस लड़ाई में जीत गए तो तुम गाजी कहलाओगे, यानी कि तुमने नॉन मुस्लिम्स को मार दिया तो तुम गाजी का रुतबा रखोगे। तो तुम हारने वाले ही नहीं हो, चाहे तुम हारो और मरो तो भी तुमको जन्नत मिलेगी, और जन्नत में क्या फैसिलिटीज है ये तो आपको पता ही है। और अगर तुम जीत गए तो तुम इसी धरती को यहीं पे अपने लिए जन्नत बना लोगे। जिस तरह से आजकल आतंकवादियों को भी रेडिकलाइज किया जाता है, पाकिस्तान के अंदर जो अलग-अलग मौलवी मौलाना है वो इसी तरह लड़कों को मोटिवेट करते हैं ना भारत के खिलाफ लड़ाई करने के लिए या भारत में आतंकवादी हमले करने के लिए। उनको यही सब तो बोलते हैं कि जाओ तुम जिहाद करो, तुम अगर मारे गए तो तुमको जन्नत मिलेगी, तुम अगर जीत गए तो तुम्हारा नाम होगा, तुम गाजी कहलाओगे।
ये पहली बार इस तरह की सोच बाबर ने शो करी थी जब उसकी सेना का मोरल डाउन हो रहा था। अब उसको हम सही गलत के तराजू से हटा के यूँ देखें कि एक जनरलशिप के तौर पे बाबर ने अपने सैनिकों को मोटिवेट कर दिया रिलीजन को एक टूल की तरह यूज करके। और अपने सैनिकों को और ज्यादा मोटिवेट करने के लिए बाबर ने यह भी कहा कि he <coughs> vowed to give up liquor consumption. और बाबर ने कहा कि अब क्योंकि हम जिहाद की बात कर रहे हैं तो अब हमको अच्छा मुसलमान बनना है। और बाबर ने कहा कि मैं अच्छा मुसलमान हूं लेकिन मैं शराब पीता हूं, तो आज से मैं शराब का प्याला नीचे गिरा के इसको तोड़ता हूं आप सबके सामने कि आज से हम शराब नहीं पिएंगे और अब जिहाद करेंगे। अब ये जो लड़ाई है ये ज़मीन की लड़ाई नहीं है, ये प्रॉपर्टी की लड़ाई नहीं है, अब ये रिलीजन की लड़ाई है और इस लड़ाई से हमें पीछे नहीं हटना है। इस तरह उसने अपने सैनिकों को इस लड़ाई के लिए मना लिया और मोटिवेट भी कर दिया in the name of religion. तो बड़ा स्मार्टली उसने काम किया, बहुत इफेक्टिव साबित हुआ उसके लिए और उसकी आर्मी पूरी इच्छा के साथ में, पूरी ताकत के साथ में, पूरे एंथुजियाज्म के साथ में इस लड़ाई में आई। तोपे बंदूकें तो इनके पास पहले से ही थी, अब इनको बहुत सारे एलाइज भी मिल गए थे भारत में, अफगान एलाइज। तो अब ये इनका मुकाबला जो था सामने होने वाला था मजबूत राजपूत कॉन्फेडरेसी से, लेकिन इनके पास में तोपे और बंदूकें थी। लड़ाई बहुत कड़ी थी और अंत तक चली। लड़ाई में वैसे जिस जितनी आसानी से बाबर ने राणा बाबर ने इब्राहिम लोधी को हरा दिया था, उससे कहीं ज्यादा मुश्किलें बाबर को यहाँ पे पेश आई थी। राजपूतों के डेस्परेट कैवलरी चार्जेस ने इनके मोर्चों को तोड़ दिया था और इनके मोर्चों के अंदर घुस के लड़ाई शुरू हो गई थी। बाबर के बहुत सारे सैनिक मारे गए थे, बहुत सारे कमांडर्स भी मारे गए थे। राजपूतों को भी बहुत लॉस हुआ था क्योंकि तोपों की गोलाबारी की वजह से उनके कई घुड़सवार और कमांडर्स मारे गए थे। लेकिन जब लड़ाई गुत्थम गुत्था की शुरू हो गई और राजपूत भारी पड़ने लग गए, तब मुगलों ने अपनी बंदूकें निकाली और इन बंदूकों को निकाल के बाबर के आदेश पे बंदूकचियों ने चुन चुन के, छुप छुप के राजपूत कमांडर्स को गोलियां मार के उनको गिराना शुरू किया, ताकि उनके गिरने से वो लीडरशिप जो मिल रही है लड़ाई में उसका वैक्यूम क्रिएट हो जाए। लड़ाई के एक मौके पे आके लड़ाई बराबरी पर आ चुकी थी और लग रहा था कि आज शायद कोई निर्णय नहीं हो पाएगा। तभी एक गोली हाथी के ऊपर बैठे हुए राणा संग्राम सिंह को लग गई और राणा संग्राम सिंह बुरी तरह से घायल होके अपने हाथी के हौदे से नीचे गिर गए।
जिसके बाद इस लड़ाई का टाइड पूरी तरह से चेंज हो गया और ये लड़ाई मुगलों के पक्ष में चली गई। वो इस लड़ाई को जीत गए। बचे हुए राजपूत जो या तो घायल थे तो वहीं पर रह गए, कुछ थे जो मारे गए थे, वीर गति को प्राप्त हो गए थे, कुछ बैटलफील्ड से जीवित बच के भागने में कामयाब रह गए थे। घायल राणा संग्राम सिंह को भी किसी तरह से बैटलफील्ड से बचा के ले जाया गया था। बाद में घायल राणा संग्राम सिंह की मृत्यु हो जाती है और ये लड़ाई जीत के बाबर इंश्योर कर लेता है कि अब उत्तर भारत में कोई ऐसी बड़ी पावर नहीं है जो उसको चुनौती दे पाए, क्योंकि स्ट्रॉन्गेस्ट ओपोनेंट उसका उसने हरा दिया था। लेकिन बाबर को इतना नुकसान हो गया था इस लड़ाई में कि बाबर ने फिर फर्दर राजस्थान के इलाकों में किलों की घेराबंदी करने को उचित नहीं समझा और वो वापस दिल्ली आगरा की तरफ लौट के आ गया। लेकिन बाबर को भारत में भी और आगे बढ़ना था। अगले साल उसने उत्तरी मध्य प्रदेश के अशोकनगर जिले में स्थित चंदेरी नाम की जगह पे मेदिनी राय नाम के राजा के ऊपर हमला किया, जिसने खानवा की लड़ाई में बाबर का साथ दिया था, सॉरी राणा सांगा का साथ दिया था, और चंदेरी का घेराबंदी करके चंदेरी के किले को जीता। और उसके बाद वो और आगे बढ़ा महमूद लोदी से मुकाबला करने के लिए। महमूद लोदी इब्राहिम लोदी का ही एक चचाजाद भाई था, यानी कि चचेरा भाई था, कजिन था, जिसने इब्राहिम लोदी की डेथ के बाद में अपने आप को दिल्ली सल्तनत का वारिस घोषित कर दिया था और उसके सपोर्ट में कई अफगान भी आ गए थे। तो उसने एक अच्छी खासी आर्मी इकट्ठी कर ली थी और घाघरा नदी के किनारे आज के उत्तर प्रदेश और बिहार की बॉर्डर पे पंद्रह सौ उनतीस में बाबर को एक और लड़ाई लड़नी पड़ी। इस लड़ाई में भी बाबर ही जीता और बाबर की जीतने की एक बड़ी वजह इस लड़ाई में थी कि Sher Shah Suri, जिसके बारे में आगे हम पढ़ेंगे, जो कि बाय बर्थ एक अफगान था, उसने इस लड़ाई में बाबर का साथ दिया था। बाबर को बहुत सारी इंफॉर्मेशन भी दी थी और अपनी सैनिक टुकड़ियों भी, टुकड़ियां भी बाबर के सेवा में ले आया। Sher Shah Suri बड़ा चालाक था, वो समझ गया था कि आने वाला वक्त बाबर का वक्त है और इसीलिए उसका साथ दिया जाए, और इसीलिए उसने बाबर का साथ दिया। बाबर ने महमूद लोदी को डिफीट किया और इस तरह चार साल में बाबर ने हिंदुस्तान में चार जीते, चार जंगें जीत के अपने रूल को एस्टैब्लिश कर दिया। पंद्रह सौ तीस एडी में बाबर की मृत्यु हो जाती है, जिसके बाद में बाबर को सक्सीड करता है उसका एक काफी इनकेपेबल बेटा जिसका नाम नासिरुद्दीन हुमायूं होता है, जो कि बाबर का सबसे बड़ा बेटा था। Humayun was an incapable successor of Babur who after ruling for 10 years was defeated by Sher Shah Suri in the Battle of Chausa and Bilgram in 1540 and forced to flee to Iran where he spent 12 years in exile.
जब हुमायूं रूलर बनता है तो 10 साल तो सब कुछ ठीक होता है, लेकिन नौवें साल में ही Sher Shah Suri, जो कभी इन्हीं का कमांडर हुआ करता था, वो हुमायूं की कमजोरी को सेंस करके दिल्ली के थ्रोन के ऊपर हमला करने के लिए तैयार हो जाता है। और दिल्ली के ऊपर हमला करने, दिल्ली के थ्रोन के ऊपर हमला करने के इरादे से एक बड़ी सेना इकट्ठी करता है। उसे रोकने के लिए हुमायूं जब पूर्वी उत्तर प्रदेश के चौसा में जाता है तो वहां पे Sher Shah Suri बारिश की एक रात अचानक उसके ऊपर हमला करके, जिसको कहते हैं ना कि टेकिंग बाय सरप्राइज, तो बिल्कुल उसको कंप्लीटली शॉक और सरप्राइज करते हुए उसको एक क्रशिंग डिफीट देता है। जैसे जैसे हुमायूं अपनी जान बचा के वहां से भागता है, लेकिन यहाँ पे Sher Shah Suri रुकता नहीं बल्कि और आगे बढ़ता है और ये पहुंच जाता है आज के कानपुर के नजदीक कन्नौज नाम की जगह पे। कन्नौज के पास में ही बिलग्राम नाम की जगह पे हुमायूं फिर इसे रोकने के लिए आता है, लेकिन एक बार शेर, एक बार फिर Sher Shah Suri हुमायूं को हरा देता है। हालांकि हुमायूं बहुत बहादुरी से लड़ता है इस लड़ाई में और अंत तक लड़ता है, लेकिन हुमायूं का कमांडर बैरम खान हुमायूं को कहता है कि अगर इस लड़ाई में आप अंत तक लड़ते रहे तो पकड़े जाओगे और मारे जाओगे, तो अभी यहां से निकल लेने में ही भलाई है। वो भाग के पहले अपने भाइयों के पास जाता है, लेकिन उसके भाई उसको सपोर्ट नहीं करते, तो फिर उसको मजबूरन हिंदुस्तान से बाहर ईरान जाना पड़ता है, जहां का शाह तहमस्प उसकी मदद करने के लिए तैयार हो जाता है, उसको पनाह, शेल्टर देने के लिए तैयार हो जाता है। Sher Shah Suri मीनवाइल पांच सालों तक रूल करता है, तब तक हुमायूं की बश में नहीं था कि वो आ जाए भारत में। Sher Shah Suri की डेथ के बाद में सात साल तक Sher Shah Suri का बेटा भी रूल करता है, इस्लाम शाह सूरी, लेकिन वो भी इतना इफेक्टिवली रूल करता है कि तब भी हुमायूं के वश की बात नहीं थी कि वो हिंदुस्तान में आके हमला कर दे। लेकिन हुमायूं का फॉर्चून कह लीजिए कि सात साल बाद इस्लाम शाह सूरी की भी डेथ हो जाती है और उसके बाद हुमायूं की हिम्मत होती है कि अब मैं दिल्ली और आगरा को दोबारा हासिल करने के लिए एक हमला कर सकता हूं। तो पहले वो कंधार आता है, उसे जीतता है, फिर काबुल आता है, उसे जीतता है, फिर वहां से फोर्सेस इकट्ठी करके और शाह तहमस्प के द्वारा दी गई कुछ फोर्सेस का यूज करके ये दिल्ली और आगरा को दोबारा जीतता है, कुछ कमजोर कमांडर्स के को हरा के। और इस तरह दिल्ली आगरा 1555 तक आते आते फिर हुमायूं के पकड़ में आ जाता है। लेकिन हुमायूं अपने सक्सेस को ज्यादा एंजॉय नहीं कर पाता है, क्योंकि 1556 में ही अपने ही एक लाइब्रेरी की सीढ़ियों से गिर के बुरी तरह हेड यानी कि स्कल इंजरी की वजह से तीन दिन तक ये कोमा में रहता है, बेहोश रहता है और तीसरे दिन इसकी डेथ हो जाती है। और इसी के साथ में हुमायूं के दौर का भी अंत हो जाता है। जब हुमायूं का दौर का अंत हुआ था और हुमायूं के दौर की शुरुआत हुई थी, तो आप यहाँ पे दो टाइमलाइंस देख रहे हो, क्योंकि इन दो टाइमलाइंस के बीच के फेज में सूरी एम्पायर का राइज हो गया था। तो इसीलिए अब अपन ये भी देखेंगे कि सूरियों का रूल कैसा रहा था और सूरियों के रूल में Sher Shah Suri से जुड़े हुए क्या महत्वपूर्ण।
अचीवमेंट्स हैं या उसकी पॉलिसीज है। तो जहाँ तक Sher Shah Suri का सवाल है, उसका ओरिजिनल नाम फरीद खान था, जो कि एक जागीरदार का बेटा था। देखिए, जागीरदार अच्छी बड़ी चीज होती है, लेकिन एरिस्टोक्रेटिकली आप देखोगे तो एक ऑर्डिनरी पोजीशन होती थी जागीरदार। कोई बहुत बड़ा रुतबा या बहुत बड़ी पदवी नहीं होती थी। भारत में किसी किंगडम में सैकड़ों जागीरदार होते थे। तो वैसे ही इनके पिताजी जिनका नाम हसन खान था, वो एक जागीरदार थे। उन्हीं के घर में एक बड़ा बेटा पैदा हुआ था, Sher Shah Suri. इनकी जो मदर थी उनका नाम तहमीना बी था। तहमीना बी एक कायम खानी राजपूत परिवार से ताल्लुक रखती थी। मतलब थी तो वो मुसलमान, लेकिन ये वो वाले मुसलमान थे उत्तर प्रदेश के जिन्होंने, जिनके एंसेस्टर्स ने किसी ज़माने में इस्लाम एक्सेप्ट कर लिया था, कबूल कर लिया था। तो वो लोग अपने आप को कायम खानी कहते थे। आज भी उत्तर प्रदेश में उनके बहुत सारे डिसेंडेंट्स रहते जो अपने नाम के आगे खान सरनेम लगाते, बट एक्चुअली वो कायम खानी राजपूत कहते हैं अपने आप को। तो इनकी मदर एक कायम खानी राजपूत परिवार से आती थी और पिता इनके एक पठान परिवार से आते थे। तो इन दोनों का बच्चा था ये लड़का जिसका नाम फरीद खान रखा हुआ था। लेकिन ये फरीद खान को शेर का टाइटल मिलता है। वो कैसे मिलता है? भाई वो ऐसे मिलता है कि जब ये बड़ा हुआ तो बिहार के गवर्नर बहार खान लोहानी की सर्विस में ये था, और एक बार एक हंटिंग एक्सपेडिशन के दौरान एक बाघ के हमले से इसने अपने गवर्नर बहार खान की जान बचा ली थी, जिसमें इसने अपने खंजर से बाघ की हत्या कर दी थी वहीं पे, जिसकी वजह से बहार खान ने कहा था कि वाह, एक शेर को दूसरा शेर ही मार सकता है, और इनको टाइटल दिया था कि आज से दुनिया तुमको फरीद नहीं बल्कि शेर नाम से जानेगी, और तब से इसका नाम शेर खान हो गया था। तो शेर खान बड़ा एम्बिशियस था, बड़ा ही महत्वाकांक्षी था शेर खान, और अपनी महत्वाकांक्षा को पूरा करने के लिए इसने काफी समय बहार खान लोहानी के अंडर सर्विस किया और बाद में बहार खान लोहानी के मरने के बाद उसकी पोजीशन ले ली। जब इसने बाबर का पलड़ा भारी होते हुए देखा तो बाबर का साथ दिया, और जब इसने कमजोर हुमायूं को देखा तो इसने सेंस कर लिया कि यही मौका है हुमायूं को निपटाने का और दिल्ली की थ्रोन को ऑक्यूपाई करने का। और इसी उद्देश्य से इसने हुमायूं के ऊपर दो लड़ाइयाँ इम्पोज करी, चौसा की लड़ाई और बिलग्राम की लड़ाई। दोनों ही लड़ाइयों में जीता और दिल्ली की थ्रोन के ऊपर बैठ गया। और जब दिल्ली की थ्रोन के ऊपर बैठा तो टाइटल अज्यूम किया Sher Shah Suri. और फिर एक रूलर के तौर पे इसने जो काम किए उन कामों के लिए इसको याद रखा जाता है। तो आइए पीले अक्षरों में पढ़ते हैं क्या-क्या काम किए। He is known for his administrative reforms and public welfare work. अपने कुछ प्रशासनिक सुधार और जन कल्याण के कार्यों के वजह से ये इतिहास में एक दर्जा रखता है। ऐसा दर्जा कि रूल तो इसने पाँच साल ही किया था, लेकिन फिर भी एक पूरा चैप्टर इसको डिवोट करना पड़ता है। पहली चीज, he commissioned the renovation of many highways, most popular of which being the one from Peshawar to Patna, later extended to Calcutta and Dhaka by Britishers, जिसको दो तीन नामों से बुलाया जाता था। एक नाम था इसका राह, या ऐसा नाम था इसका शाह राह ए आजम। इसका नाम था शाह राह आजम, या इसका एक और नाम था सड़क ए आजम। आजम मतलब सबसे बड़ा, तो शाह राह आजम या सड़क ए आजम, या फिर अंग्रेजों ने जो इसको नाम दिया था grand trunk road. Grand trunk जैसे हाथी की सूंड होती है ना, उस सूंड को भी थोड़ा एक्सटेंड कर दो। तो नक्शे के ऊपर पेशावर से लेके कलकत्ता की तरफ जाती हुई ये सड़क ऐसी लगती थी जैसे हाथी की कोई सूंड हो, राइट। इसीलिए अंग्रेजों ने इसको ग्रैंड ट्रंक रोड का नाम दिया था, लेकिन उसके पहले इसको शाह राह आजम या सड़क आजम कहते थे। अच्छा, ये सड़क का इतिहास बड़ा पुराना है। इस सड़क का सबसे पहला जिक्र मेगस्थनीज की इंडिका में मिलता है, जो मेगस्थनीज इंडिका में कहता है कि ऐसी एक सड़क हुआ करती थी जो इंडस की नदी को दूर गंगा के मैदानों से जोड़ती थी, बंगाल के मैदानों तक जोड़ती थी, पाटलिपुत्र तक जोड़ती थी। तो तब से ही, प्राचीन काल से ही भारत में ये सड़क तो होती थी। इसीलिए यहाँ पे जो वर्ड यूज हुआ है वो है रेनोवेशन, कंस्ट्रक्शन वर्ड यूज नहीं हुआ है, है ना। ये मत सोचना कि Sher Shah Suri ने कोई पहली बार ऐसी सड़क बनाई थी। भाई सबसे पुराना एविडेंस इस तरह की सड़क का हमको कब से मिलना शुरू हुआ है? कब से मिलना शुरू हुआ है? वो मौर्यन पीरियड से मिलना शुरू हुआ है, जिसके एविडेंसेस हमको मेगस्थनीज के इंडिका से मिलते हैं, बुद्धिस्ट सोर्सेस से मिलते हैं। क्योंकि महाभारत को ऑथेंटिक हिस्ट्री मानते नहीं वेस्टर्न स्कॉलर्स, वरना महाभारत में भी एक ऐसे मार्ग का जिक्र है जो उत्तरापथ के नाम से जाना जाता था, जो बाकी भारत, पूर्वी भारत को उत्तरी भारत से जोड़ता था। तो ये सड़क जब से भारतीय सभ्यता है तब से ये मार्ग भारत में है। Sher Shah Suri और इस बीच जो बड़े-बड़े एम्पायर्स आए उन्होंने इसको रेनोवेट भी किया अपने अपने दौर में।
Sher Shah Suri ने भी इसके रेनोवेशन पे काफी काम किया था, तो इसीलिए Sher Shah Suri को जाना जाता है। Sher Shah Suri ने न सिर्फ इस सड़क को मरम्मत करवाई, बल्कि सड़क के दोनों तरफ चौड़े पत्तियों वाले पेड़ लगाए ताकि राहगीरों और मुसाफिरों को आते जाते छांव मिले, गर्मी के मौसम में लू के थपेड़े नहीं पड़े, ठंड के मौसम में बर्फीली हवाएं नहीं लगे। तो मोटी पत्तियों वाले पेड़ इन्होंने दोनों किनारे सड़कों के लगाए। हर थोड़ी थोड़ी दूर पे इन्होंने कुएं खुदवाए, बावड़ियां खुदवाई ताकि मुसाफिरों को, राहगीरों को पानी मिलता रहे। हर कुछ दूरियों पे इन्होंने सरायें बनवाई जहां पे मुसाफिर रात गुजार सकें। तो सिर्फ सड़क नहीं बनवाई इन्होंने, इस सड़क के अंदर बहुत सारी सुविधाओं का भी निर्माण किया, बहुत सारी फैसिलिटीज भी दी, जिसके पीछे वजह ये थी कि Sher Shah Suri चाहता था कि व्यापार व्यवसाय बढ़े, सड़क अच्छी रहेगी, आरामदायक रहेगी, सुविधायुक्त रहेगी तो व्यापारी चलेंगे और उस पर व्यापार करेंगे, और व्यापारी व्यापार करेंगे तो आमदनी बढ़ेगी सरकार की, राज्य की, और आमदनी बढ़ेगी तभी तो सेना बना रख बनाए बना के रख सकते हैं हम, और सेना रहेगी तभी तो सल्तनत रहेगी। इसीलिए सड़कों को अच्छा करना बहुत ज़रूरी था। इसके अलावा भी इन्होंने कई सड़कें बनाई जो भारत के, इसके एम्पायर के अलग-अलग रीजन्स को जोड़ते हुए थी। लेकिन व्यापार व्यवसाय को बढ़ावा देने के लिए लॉ एंड ऑर्डर का मेंटेन होना भी बड़ा ज़रूरी होता है। इसीलिए Sher Shah Suri ने एक इफेक्टिव पुलिस सिस्टम बनाया और उसने कहा कि भाई जो भी लोकल दरोगा या कोतवाल है उसके इलाके में अगर कोई क्राइम होता है और क्रिमिनल पकड़ा नहीं जाता है तो उस दरोगा के ऊपर फाइन लगाया जाएगा और नुकसान की वसूली उससे की जाएगी। तो इसके नतीजे में दरोगा और कोतवाल इतने मुस्तैद हो गए कि उन्होंने कहा कि अगर क्राइम हो गया और चोर किसी तरह भाग गया तो हम हम तो फाइन दे दे के मर जाएंगे। तो इसीलिए उन कोतवालों ने और दारोगाओं ने ये तय किया कि हम इतनी तगड़ी गश्त करेंगे, इतनी मुस्तैदी के साथ में गश्त करेंगे कि क्राइम को होने ही नहीं देंगे। इसकी वजह से लॉ एंड ऑर्डर बड़ा इंप्रूव हो गया। फिर उसके बाद में जो कर वसूली का सिस्टम होता था, जिसमें कुछ ऐसे एजेंट्स होते थे जो कर वसूली करके सरकार को देते थे और काफ़ी करप्शन होता था, तो उस सिस्टम को भी इसने ख़त्म किया। बड़े-बड़े ज़मींदारों की ज़मीन जब्त करके इसने छोटे किसानों में बांट दी और उनसे कहा कि अब आप अपने ज़मीन के मालिक हो, मैं आपको ज़मीनों के पट्टे देता हूँ और इन पट्टों के बदले अब आप कबूलियत साइन करोगे। कबूलियत साइन करोगे तो फिर आपके ऊपर कुछ शर्तें लागू होगी कि ज़मीन का मालिकाना हक तो आपको मिल गया, ये ज़मीन अब आपकी है और आपसे कोई छीन नहीं सकता, लेकिन इस ज़मीन की खरीद फरोख्त आप सरकार की मंजूरी के बिना नहीं कर सकते। अगर आपको ज़मीन के ऊपर खेती करनी है, आप आज़ाद हो खेती करने के लिए, जो चाहे वो खेती करो, लेकिन ज़मीन को खरीदने बेचने के लिए आपको सरकार की परमिशन लगेगी।
और जो किसान इसके लिए राजी हैं मैं उनको जमीनों के पट्टे देने के लिए तैयार हूं। तो बहुत सारे किसानों ने पट्टे लिए जमीन के, और इसीलिए भारत में आप देखोगे कि बहुत सारे लोगों के सरनेम्स आपको मिलेंगे, पाटीदार, पटेल। तो ये जो पटेल या पट्टेदार, पाटीदार, महाराष्ट्र में चले जाओ तो पाटिल, ये जो पाटिल, पटेल, पट्टीदार या पाटीदार, ये जो सरनेम्स होते हैं ये वही लोगों के सरनेम्स होते हैं जिन्होंने किसी जमाने में ये पट्टे प्राप्त किए थे और बड़े-बड़े या कई पट्टे प्राप्त कर लिए थे, जिसके बाद में वो पूरी तरह से फुल टाइम एग्रेरियन कम्युनिटी के तौर पे डेवलप हो गए थे। तो इस तरह के पट्टे बांट के उनके रिस्पॉन्स में कबूलियत साइन करवाई थी Sher Shah Suri ने। इसी के साथ Sher Shah Suri को बड़ा याद किया जाता है एक बात के लिए कि इसने एक चांदी के सिक्के को जारी किया था जिसको रुपया कहा था, और तब से लेके आज तक ये भारत के अंदर करेंसी का एक नाम बन गया। हालांकि ये रुपया शब्द Sher Shah Suri का दिया हुआ शब्द नहीं था, ये रुपया शब्द एक संस्कृत का शब्द था जिसको कहते थे रुप्यंक, जिसको कहते थे रुप्यंक। रुप्यंक चांदी के एक छोटे से टुकड़े को कहते थे। ये प्राचीन भारत से चला आ रहा था कि चांदी के एक छोटे से टुकड़े को रुप्यंक कहा जाता था, और ये रुप्यंक जो था, रुपया पहले से ही बोला जाता था, रुप्यंक हर कोई बोलता नहीं था क्योंकि संस्कृत से प्राकृत में आते आते वो रुपया ऑलरेडी हो गया था। लेकिन जब इसने चांदी के सिक्के इशू किए तो इसने क्या किया, इसने बोला लोकल लोग क्या बोलते हैं वो करेंसी का नाम रखा जाएगा। तो लोकल लोग जो होते थे वो उत्तर भारत में टका कम बोलने लग गए थे और चांदी के टुकड़े को रुपया ज्यादा बोलते थे। तो इसने बोला कि चांदी का एक सिक्का मैं इशू करूंगा और उसको टंका नहीं बोलेंगे, कॉमन लोग जो बोलते हैं उसको रुपया, वही रुपया बोला जाएगा। तो ये रुपयंक से कॉमन लोगों का रुपया Sher Shah Suri की करेंसी बन गया और उसका नाम रखा गया रुपया, और तब से लेके अब तक भारत की करेंसी इसी रुपये के नाम से जानी जाती है। इसी के साथ में Sher Shah Suri ने कॉपर कॉइन भी इशू किया था, जिस कॉपर कॉइन को वो दम कहता था, या दम नहीं, सॉरी, इसका करेक्ट प्रोनाउंसिएशन है दाम। तो जैसे अपन बोलते हैं ना अपनी आम बोलचाल की भाषा में, क्या दाम है, तो ये जो दाम है ना, ये एक्चुअली ये दाम टर्म यहां से आई है कि कितने दाम लगेंगे, कितने दाम का है, है ना। तो ये दाम यहां से आया है <coughs> कि मैं तो इसके कोई दाम नहीं दूंगा।
मैं तो इसके कोई दाम नहीं दूंगा, मतलब कि मैं इसके लिए कॉपर कॉइन्स भी नहीं दूंगा। ये इतनी सड़ी चीज है कि मैं इसके लिए कॉपर कॉइन्स भी नहीं दूंगा। जब भी हम ये बोलते हैं ना कि मैं इसके कोई दाम नहीं दूंगा, तो यहाँ दाम का मतलब होता है कॉपर कॉइन्स, कि आप उस चीज की वैल्यू को इतना कम मान रहे हो कि आप उसका कोई कॉपर कॉइन भी नहीं देना चाहते हो उसकी वजह, उसकी, उसके लिए। और यहीं से एक अंग्रेजी फ्रेज भी शुरू हुआ, और वो अंग्रेजी फ्रेज था I don't give a damn. I don't give a damn. ये आपने अंग्रेजी में सुना होगा कि जब आपको किसी चीज की परवाह नहीं होती तो आप बोलते हैं I don't give a damn. तो वो जो अंग्रेजों ने जो ये फ्रेज बनाया I don't give a damn, ये यहां से आया दाम से, क्योंकि वो अंग्रेज दाम को डैम बोलते थे, डैम। तो वो उन्होंने भारतीय बोलते थे कि मैं इसका एक दाम नहीं दूंगा, इस सड़ी सी चीज का मैं एक दाम भी नहीं दूंगा। तो अंग्रेजों ने भी वो फ्रेज जो है इंग्लिश में ट्रांसलेट कर लिया, I don't give a damn. तो ये अंग्रेजी फ्रेज Sher Shah Suri से आया, मैं बताना चाहता था आपको, बता दिया मैंने। फिर अब Sher Shah Suri 1545 में अल्लाह को प्यारा हो जाता है, जब वो एक मिलिट्री एक्सपीडिशन पे गया हुआ था। Sher Shah Suri मिलिट्री एक्सपीडिशन पे गया हुआ था। कलिंजर के राजा, कलिं-, कलिंजर के चंदेल राजपूत राजा कीरत सिंह के खिलाफ युद्ध करते हुए एक तोप का गोला या एक हैंड ग्रेनेड बहुत क्लोज बर्स्ट हो गया, जिसकी चपेट में वो आ गया। वो दो तीन इसकी थ्योरीज है अलग-अलग। एक बात कॉमन है कि कलिंजर की लड़ाई में चिले के ऊपर चढ़ाई करते हुए इसकी मौत हो गई थी और एक एक्सप्लोजन के चपेट में आने से इसकी मौत हुई थी। तो अब एक थ्योरी ये कहती है कि इसने एक गोला फायर किया था तोप का, तो वो किले की दीवार से टकरा के वापस पीछे आया और पीछे बारूद का ढेर रखा हुआ था, उसमें एक्सप्लोजन हो गया और उस एक्सप्लोजन की चपेट में ये आके बुरी तरह झुलस गया। एक थ्योरी ये कहती है कि उस समय हैंड ग्रेनेड्स नए-नए आए थे, तो वो एक शेल होता था, उस शेल के अंदर बारूद भरते थे, लोहे के शेल के अंदर बारूद भरते थे, लोहे या लेड का शेल होता था, उसके अंदर बारूद भरते थे और उसकी एक बत्ती निकली हुई होती थी, उस बत्ती को आग लगाते थे और जैसे जैसे वो बत्ती की आग आगे बढ़ती थी उसको दुश्मन के इलाके में फेंक देते थे और फिर वो बत्ती सुलग के जैसे ही अंदर जाती थी बम धमाका होता था और वो जो, अ, लेड के या लोहे के जो खोल होता था, शेल होता था, उसके टुकड़े चारों तरफ स्प्लिंटर्स की तौर पे गिरते थे और लोगों को इंजर्ड करते थे और धमाके की जो आग और अग्नि और उसका ताप निकलता था वो नजदीक खड़े लोगों को बुरी तरह से झुलसा देता था। तो कहते हैं कि Sher Shah Suri ने एक हथगोला जलाया और हथगोला जला के फेंकने गए तो बत्ती तेजी से सुलग गई और हथगोला जब उनने फेंका तो यही फट गया बिल्कुल पास में, या फिर उनने फेंका और ज्यादा दूर नहीं जा पाया, या फिर उन्होंने फेंका और दीवार से टकरा के वापस उनके पास आ गया। अब एग्जैक्टली क्या हुआ पता नहीं, बट ऐसा ही कुछ हुआ था।
और Sher Shah Suri बहुत बुरी तरह से झुलस गया और उसकी वजह से उसकी मौत हो गई। लेकिन फिर भी वो इतना जीवित रहा था कि जब तक इन्होंने किला नहीं जीत लिया था तब तक वो जिंदा था। जब किला जीत लिया था, किला जीतने के कुछ देर बाद उसकी मौत हो गई थी। तो ये सारी बातें Sher Shah Suri के बारे में थी। एक बात और मुझे याद आई जो यहाँ पे लिखी हुई नहीं है, वो मैं यहाँ पे बता देता हूँ। He developed many cantonments in enemy area, या एनिमी एरिया कर दूँ या ऐसा लिख दूँ हॉस्टाइल एरिया। जैसे फॉर एग्जाम्पल मेवाड़ से इनकी भी लड़ाई हुई थी। उस समय मेवाड़ के रूलर थे राणा संग्राम सिंह के बेटे, जिनका नाम था राणा उदय सिंह, जो महाराणा प्रताप के फादर भी थे। तो जब Sher Shah Suri ने मेवाड़ के ऊपर आक्रमण किया तो चित्तौड़ को वो जीत तो नहीं पाया, लेकिन फिर भी मेवाड़ की पेरिफेरल इलाकों में उसने अपना एक अच्छा जमावड़ा बना लिया था। लेकिन ये लड़ाई ऐसी रही थी कि एडवांटेज Sher Shah Suri को था, लेकिन Sher Shah Suri इस लड़ाई को पूरी तरह जीत नहीं पाया था। अब मेवाड़ के साथ इनकी ट्रीटी होती, उस ट्रीटी में तय होता है कि Sher Shah Suri मेवाड़ को छोड़ के वापस चला जाएगा, लेकिन Sher Shah Suri यहाँ पे अपना एक सैनिक छावनी बना जाएगा, जहाँ पे Sher Shah Suri के सैनिक हमेशा तैनात रहेंगे और वो हमेशा राणा उदय सिंह के ऊपर नजर रखेंगे कि कहीं राणा उदय सिंह आगे बढ़ के दिल्ली के ऊपर कोई हमला तो नहीं करने वाले या दिल्ली के विरुद्ध कोई विद्रोह तो नहीं करने वाले। अगर ऐसा करेंगे राणा उदय सिंह तो ये कैंटोनमेंट में मौजूद सैनिक राणा उदय सिंह को रेजिस्ट करेंगे और यही कैंटोनमेंट में मौजूद सैनिक दिल्ली में ये सूचना भी पहुँचा देंगे। तो ये शर्त मेवाड़ को माननी पड़ी थी क्योंकि Sher Shah Suri उस समय हावी हो गया था। तो इस तरह से इसने कई मिलिट्री कैंटोनमेंट्स डेवलप किए थे, क-, करवाए थे अलग-अलग इलाकों के अंदर। और इसी को बताते हुए मुझे एक और पॉइंट याद आया जो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, जो है एक बहुत ही लेजेंडरी लड़ाई जिसके दौर में लड़ी गई थी, battle of Sumail Giri, fought between 20,000 Rajputs या Rajput troops of Marwar and 80,000 Afghans of Sur dynasty.
मारवाड़ के 20,000 योद्धा और सूर डायनेस्टी की 80,000 की फौज के बीच में एक घमासान लड़ाई हुई थी जिसको सुमेलगिरी की लड़ाई बोलते हैं। मारवाड़ में उन दिनों रूल था मालदेव राठौड़ का। राठौड़ डायनेस्टी के रूलर मालदेव मारवाड़ के राजा थे और ये लोग राणा संग्राम सिंह की कॉन्फेडरेसी में भी एक बहुत मेजर रोल प्ले करते थे और राणा संग्राम सिंह की डेथ के बाद ये इंडिविजुअली बहुत स्ट्रांग हो गए थे। तो मारवाड़ के राठौड़, जिन्हें रणबांका राठौड़ भी कहा जाता था, वो युद्ध में अपनी फेरोसिटी के लिए वैसे भी जाने जाते थे। मालदेव राठौड़ के ऊपर एक बहुत बड़ा हमला किया था Sher Shah Suri ने। मालदेव राठौड़ अपनी बहुत सारी सेना के साथ पीछे के इलाके में चले गए थे, अपने बड़े किलों के अंदर, मंडोर के किले के अंदर अपने आप को डिफेंड करते हुए, और अग्रिम पंक्ति में उनके 20,000 सैनिक मुकाबला करने के लिए आए थे। लेकिन उन 20,000 सैनिकों ने जिस तरह से मुकाबला किया था और जिस तरह से लड़ाई लड़ी थी, 80,000 अफगानों को उन्होंने नाको चने चबवा दिए थे। And they had almost won the battle. ये लड़ाई लगभग जीत ली थी राजपूतों ने और अफगान लगभग ये लड़ाई हार गए थे। लेकिन क्योंकि तादाद इतनी ज्यादा थी अफगानों की कि बहुत सारा लॉस वो झेलने का स्कोप रखते थे, तो इस तरह से जब दुश्मन के 10 मरे आपका एक मरा, फिर दुश्मन के 5 मरे आपका एक मरा, फिर दुश्मन के 4 मरे आपका एक मरा, फिर दुश्मन के 8 मरे आपका एक मरा, ऐसे करते करते दुश्मन को भी बहुत नुकसान हुआ। लेकिन राजपूतों के ट्रूप्स भी लगातार गिरते जा रहे थे। तो एक पॉइंट ऐसा आया जब राजपूतों की टुकड़ियां बची ही नहीं और अफगान बहुत थोड़े से रह गए, बट फिर भी वो ज्यादा नंबर्स में रह गए थे, तो अल्टीमेटली वो जीत गए। और इस लड़ाई के बाद Sher Shah Suri ने खुद अपने शब्दों में एक बात कही थी। वो Sher Shah Suri का कोट क्या था? For a handful of millets I was going to lose the entire Hindustan. जिसका हिंदी अनुवाद ये होता है कि मुट्ठी भर बाजरे के लिए पूरा हिंदुस्तान खोना चला था।
मतलब शेरशाह ने जब यहाँ पे हमला किया था मारवाड़ के इलाके में, तो यहाँ पे हमला करके अगर वो जीत भी जाता तो उसको क्या मिलता? मुट्ठी भर बाजरा, क्योंकि उससे ज्यादा यहाँ कुछ उगता नहीं था। बाजरा उग जाता था, मोठ उग जाते थे, यही था यहाँ पे जो उगता था। उसने बोला जीत भी जाता तो बाजरा मिलता है, लेकिन ऑलमोस्ट हार गया था मैं, और अगर हार जाता तो पूरा हिंदुस्तान हार जाता मैं। तो इसलिए उसने कहा था मुट्ठी भर बाजरे के लिए पूरा हिंदुस्तान खोने चला था मैं। लेकिन जीत तो वो गया ही था, बट क्योंकि Sher Shah Suri बहुत लंबे समय रूल नहीं कर पाया, तो जो भी एडवांटेज उसने राजपूत टेरिटरीज में बनाया था वह एडवांटेज जल्दी उसकी डेथ के बाद में लूज भी हो जाता है। तो इसी के साथ में हम इस चैप्टर को पूरी तरह से एंड करते हैं और इसकी डीपीपी है, उस डीपीपी को हम सॉल्व कर लेते हैं। तो ये डीपीपी में Sher Shah Suri was born in which region of India? तो ये इसका जन्म हुआ था बिहार में, बिहार के सासाराम में। तो ये इसका करेक्ट आंसर है बिहार। फिर Sher Shah Suri का मोस्ट फेमस इकोनॉमिक अचीवमेंट क्या है? कंस्ट्रक्शन ऑफ रोड, ट्रेड और कॉमर्स, यूनिफॉर्म, ये सभी है, ये सारी ही चीजें जो है ये इसके इकोनॉमिक अचीवमेंट में ही मानी जाएगी। फिर उसके बाद में Sher Shah Suri की रिलीजियस पॉलिसी कैसी थी? तो आप हमेशा ये मानना कि टॉलरेशन की थी। क्यों? क्योंकि ही रिक्रूटेड, रिक्रूटेड मेनी हिंदू ऑफिसर्स, क्योंकि इसने बहुत सारे हिंदू ऑफिसर्स को रिक्रूट किया था, इसीलिए इसकी पॉलिसी बड़े टॉलरेशन की पॉलिसी मानी जाती है। और इसी पॉलिसी को लेटर फॉलोड बाय अकबर, बाद में अकबर ने भी इस पॉलिसी को फॉलो किया था, वो लिबरल और टॉलरेशन वाली पॉलिसी को। फिर उसके बाद में architectural structure built by Sher Shah Suri, तो ये जो आर्किटेक्चरल स्ट्रक्चर Sher Shah Suri ने बनाया था, इस आर्किटेक्चरल स्ट्रक्चर का आंसर है रोहता। रोहतासगढ़ का किला प्रेजेंट डे वेस्टर्न बिहार में सिचुएटेड है, सोन रिवर वैली के अंदर। तो ये कंस्ट्रक्शन इसका ही किया हुआ था। इसी के साथ में कंस्ट्रक्शन की बात आती है ना, तो Sher Shah Suri का एक टूम्ब भी है, इसका एक टूम्ब भी है सासाराम में, इसका एक टूम्ब भी है सासाराम में। ये जो टूम्ब है ना, ये इसकी एक खासियत है कि ऑक्टागोनल है, अष्ट भुजाओं वाला ये किला बनाया था इसने, सॉरी टूम्ब बनाया था इसने। फिर उसके बाद consider the following statement relating to Sher Shah. Now, during Sher Shah's reign, the village panchayat and zamindars were not allowed to deal with civil and criminal cases at local level. नहीं, ऐसा कोई परिवर्तन उसने नहीं किया था। Sher Shah setup army cantonments in different part of empire. हाँ, इसने आर्मी कैंटोनमेंट अलग-अलग जगह बनाए थे, तो इसका बी आंसर हो जाएगा। फिर आगे बढ़ते, हुमायूं को चौसा की लड़ाई में इसने कब हराया? 1539 में। एम्परर कब बना? 1540 में। अपने एम्पायर को इसने कित, अपनी आर्मी को किस, कितने पार्ट में डिवाइड किया? प्यादा, प्यादा मतलब इन्फेंट्री, तोपखाना यानी कि आर्टिलरी, सवार मतलब कि कैवलरी। तो तीनों ही थे इसकी आर्मी में, इसीलिए all of the above. Sher Shah Suri's administrative reforms included creation of central department, establishment of chain of sarai, sarai बनवाई थी इसने, एस्पिनात सिस्टम भी इसका बहुत अच्छा था। तो इसका correct answer all of the above आ जाएगा। अच्छा, इससे मेरे को एक और पॉइंट याद आया, वो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ। एक पोस्टल सिस्टम भी इसने बहुत अच्छा बनाया था। पोस्टल सिस्टम हालांकि बहुत पहले से है भारत में, लेकिन इसको भी पोस्टल सिस्टम के लिए जाना जाता है कि इसने अपने पोस्टल सिस्टम में बड़े सुधार किए थे। इसकी legacy period of peace and prosperity, strong efficient government, well developed infrastructure, और बी में देके रखा है ऑल ऑफ द अबव, तो अपन ऑल ऑफ द अबव को मान लेते हैं और फिर उसके बाद में इस लेक्चर को फाइनली एंड करते हैं। Thank you very much, जय हिंद।